नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। एंड आज हम लोग एक नया सीज़न स्टार्ट कर रहे हैं, नया सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं और सब्जेक्ट का नाम है Electronic Devices. तो बेसिकली इसमें हम जो हमारे Solid state devices होते हैं जैसे B J T, P N junction, आपका मॉसफेट, ये सब इनके फिजिक्स हम पढ़ने वाले हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये सब्जेक्ट और मेनली जो ये सब्जेक्ट आपका जो सिलेबस, जो अगर मैं GATE का सिलेबस देखूँ तो खासकर ईसी के जो स्टूडेंट हैं उनके सिलेबस में ये सब्जेक्ट है। बट uh, मैं इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट को भी रेकमेंड करूँगा कि आप ये देखिए, खासकर वो स्टूडेंट जो ईएससी की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपके सिलेबस में भी ये सब्जेक्ट है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। दूसरी बात, जो मटेरियल साइंस पढ़ना चाह रहे हो उसमें जो सेमीकंडक्टर फिजिक्स वाला पार्ट जो आएगा वो आप यहाँ से इस सब्जेक्ट से क्लियर कर लोगे। तो मेक श्योर कि आप ये सब्जेक्ट ज़रूर लगाएं। मेनली जो ईसी के स्टूडेंट हैं उनको इस सब्जेक्ट में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी फील होती है। उसका रीज़न ये है कि हमने बहुत ज़्यादा मैथमेटिकल चीज़ों को बना दिया है, जबकि ये जो सब्जेक्ट है ये पूरा फिजिक्स डिपेंडेंट सब्जेक्ट है। तो मुझे लगता है कि इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट इसको विजुअलाइज नहीं कर पाते, because आप चीज़ें देख नहीं सकते हो इस सब्जेक्ट में। तो थोड़ा सा विजुअलाइजेशन भी ज़रूरी है और इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट इस सब्जेक्ट को उतना फ्रेंडली नहीं मानते हैं और थोड़ा मैथमेटिकल लेके चलना स्टार्ट कर देते हैं। उससे होता ही है कि आपके मार्क्स ज़रूर आ जाते हैं, बट कोई अगर कंसेप्चुअल क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है तो फिर आप, आप फिर हाथ खड़े हो जाते हैं। तो और पढ़ाने का तरीका भी हमारा अभी अगर रिसेंट डेज में अगर आप देखोगे कोचिंग सेंटर्स में या इस तरह का, तो वो, वो इसी तरह से चल रहा है। बट यहाँ पे मैं थोड़ी सी मेरी अप्रोच बदल रहा हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि आपको एप्लीकेशन ओरिएंटेड पढ़ाया जाए, बिल्कुल बेसिक से जो इलेवन ट्वेल्थ का जो आपका बेसिक था वहाँ से स्टार्ट किया जाए और आपको बिल्कुल जो आपका जो टॉप लेवल है वहाँ तक मैं कोशिश करूँगा इसको कवर कराऊँ। ये मेरा आपसे प्रॉमिस है कि at the end of this subject आपको लगेगा कि मैंने सब्जेक्ट सीखा है और आपको कॉन्फिडेंस फील होगा इस सब्जेक्ट में, कंसेप्चुअली भी और न्यूमेरिकली भी, दोनों तरह से आपको इसमें कॉन्फिडेंस आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो सीज़न है वो। मैं पहले थोड़ा सा सिलेबस आपको बता देता हूँ, कितने नंबर ऑफ आवर्स लगेंगे इसमें, कौन सी बुक्स आपको रिकमेंड, मतलब कौन सी बुक आपको लेनी चाहिए और कौन से क्या कंटेंट है सब्जेक्ट का जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है दोस्तों। जो पहला पार्ट है वो है सेमीकंडक्टर फिजिक्स। सेमीकंडक्टर फिजिक्स। अब सेमीकंडक्टर फिजिक्स में आप इसका बेसिक पढ़ोगे। स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग सकता है कि आ, मैं आउट ऑफ द वे जा रहा हूँ, कि जो सब्जेक्ट का कंटेंट है मैं वो नहीं पढ़ा रहा हूँ शुरू के दो तीन एपिसोड, because शुरू में मैं आपको थोड़ा सा क्वांटम फिजिक्स जो इसके पीछे का जो लॉजिक है वो आपको समझाऊंगा, एनर्जी के कंसेप्ट्स हैं उनको थोड़ा सा मैं बेसिक क्लियर करूंगा। तो स्टार्टिंग के एक दो एपिसोड ऐसा हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत आपको ऐसा लगे कि sir out of the way जा रहे हो, या फिर आपको आप जो सिलेबस में है वो चीज़ नहीं है उस चीज़ में, बट वो ज़रूरी है, आप मेरा भरोसा करें वो चीज़ बहुत ज़रूरी है अगर आप कंसेप्ट डेवलप करना चाहते हो तो। और जिन स्टूडेंट को थोड़ी सी जल्दी है भाई, तो मुझे लगता है कि आपके लिए ये सब्जेक्ट नहीं है। आप बहुत सारे डिफरेंट जगह है वहाँ पे इस सब्जेक्ट को स्टार्ट कर सकते हो, बिकॉज मेरे यहाँ पे ये सब्जेक्ट थोड़ा सा लेंदी चलेगा और बेसिक से मैं इसको उठाऊंगा तो उसमें समय भी लगता है, बिकॉज क्वालिटी डिमांड्स टाइम, तो इसलिए थोड़ा सा समय ज़रूर लगेगा, बट ये मेरा प्रॉमिस है कि आप इसको पसंद करोगे और आपको मज़े आएंगे इस सब्जेक्ट को पढ़ के। तो पहला जो टॉपिक है वो है सेमीकंडक्टर फिजिक्स <clears throat> और दूसरा जो है वो है मेरा डिवाइसेस। तो मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है और जो सेमीकंडक्टर फिजिक्स है इसमें मैं फर्दर मैं चार चैप्टर आपको पढ़ाने वाला हूँ। जो पहला रहेगा वो है मेरे पास, जो पहला टॉपिक इसमें पढ़ेंगे हम, जो मैंने इस एपिसोड का नाम भी रखा है Quantum Theory of Solids, तो इसमें हम बेसिक्स पढ़ने वाले हैं Quantum Theory of Solids. तो इसका थोड़ा थोड़ा बेसिक्स को हम देखेंगे, थोड़ा सा जो आपने पुराने पाप किए हुए हैं उनको धोने की कोशिश करेंगे। नंबर टू जो है वो है सेमीकंडक्टर इन इक्विलिब्रियम, वो हम पढ़ेंगे सेमीकंडक्टर इन इक्विलिब्रियम। नंबर तीन जो इसमें हम पढ़ेंगे वो आएगा carrier transport, carrier transport, carrier transport. हाँ जी, नंबर चार, नंबर चार है non equilibrium excess carrier in semiconductor, non equilibrium excess carrier in semiconductor, ये टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। फिर तो मेनली चार चैप्टर इसमें हम लोग पहले जो सेमीकंडक्टर फिजिक्स में पढ़ने वाले हैं। डिवाइसेस की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो चैप्टर हम पढ़ेंगे पीएन जंक्शन, ये आपका बिल्डिंग ब्लॉक होगा पीएन जंक्शन, डायोड को हम पढ़ने वाले हैं। और एक बार अगर आप पीएन जंक्शन को समझ जाओगे तो बाकी डिवाइसेस भी आप इजीली समझ जाओगे। BJT and number three MOS, MOSFET को या जेफेट को हम पढ़ने वाले हैं। तो ये मेनली तीन डिवाइसेस इसमें हम पढ़ेंगे। और उसके बाद फिर एक और टॉपिक आएगा आईसी फैब्रिकेशन। तो ये थोड़ा थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, टॉपिक है, बट इसको भी हम लोग पढ़ने वाले हैं आईसी फैब्रिकेशन को। तो ये आपका टोटल जो है ये सिलेबस मैं इसमें कवर करने वाला हूँ इस सब्जेक्ट में। करीबन सिक्सटी आवर्स के अराउंड अप्रोक्सीमेटली लग जाएगा। तो थोड़ा सा फिजिक्स है इस सब्जेक्ट में, थोड़ा से थोड़ा मैथमेटिक्स भी आएगा। ऑब्वियसली फिजिक्स और मैथ्स दोनों साथ में ही चलते हैं, बट कंसेप्ट बहुत ज़्यादा है इसमें। बहुत सारी चीज़ें आप देख नहीं पाओगे, तो कोशिश करेंगे कि उसको एनालॉजी से समझाया जाए, ठीक है। इसके लिए बुक्स मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि कौन सी बुक्स आप रेफर कर सकते हो। तो मेरे पास दो बुक हैं जिनसे मैंने इस सब्जेक्ट को तैयार किया है, और मैं आपको बता दूं उन बुक से बाहर मैं कोई टॉपिक नहीं कराने वाला हूं, बट बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो जो मेरा वे होगा वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा समझाने का, बट मैं आपको बुक बता देता हूँ कौन कौन सी बुक्स हैं जिनसे मैंने इसको रेफर किया है। सबसे पहली बुक जो है वो है सॉलिड स्टेट Electronic Devices, ये है स्ट्रीटमैन बुक, तो स्ट्रीटमैन इसके ऑथर हैं, तो आप ये बुक रेफर कर सकते हो। ये मेरे पास सेवन्थ एडिशन है। मेनली इस बुक के मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं और कुछ कुछ कंसेप्ट भी इस बुक से उठाए हैं। जो मैं चाहता हूँ कि आप हर स्टूडेंट लें वो बुक है सेमीकंडक्टर फिजिक्स एंड डिवाइसेस। ये बहुत ही बढ़िया बुक है और इसके कंसेप्ट काफ़ी मैंने उठाए हैं। जो सीक्वेंस रहेगी हमारे टॉपिक्स की वो भी मैं इस बुक के अकॉर्डिंग लेके चलूँगा, क्योंकि वो ज़्यादातर स्टूडेंट के पास ये बुक अब ईजिली अवेलेबल है और ये ज़्यादातर स्टूडेंट रेफर करते हैं। डोनाल्ड ए न्यूमैन, तो ये जो बुक है इस बुक को आप रेफर कर सकते हो दोस्तों। तो ये दो बुक जो हैं इनको मैं पैरेलल में साथ साथ लेके चलूँगा दोस्तों, तो इनको आप इनको आप भी इनको इन बुक्स को रेफर कर सकते हो। तो चलिए भाई, आ, ये बुक्स की बात थी, मैंने आपको बताया कौन सी बुक्स आपको लेनी है। अब आप बात करते हैं मार्क्स की। अगर आप मार्क्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देख, देखते हो तो सिक्स टू एट मार्क्स का हमारा ये सब्जेक्ट है, बट ये सब्जेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये आपकी रैंक को बनाने वाला सब्जेक्ट है। ज़्यादातर स्टूडेंट क्या बोलते हैं कि यार कम नंबर का है, आठ नंबर का है, छोड़िए ना। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप बढ़िया रैंक बनाना चाहते हो तो यही सब्जेक्ट आपको अलग करेगा बाकी लोगों से, क्योंकि इसमें थोड़ी सी डिफिकल्टी आती है स्टूडेंट को, तो इस वजह से स्टूडेंट इस सब्जेक्ट को अच्छे से प्रॉपरली तैयार नहीं करते हैं। और रिसेंट डेज में अगर आप देखोगे तो जो एग्जाम का पैटर्न आ रहा है पिछले एक दो साल में, जो EDC का जो वेटेज है वो थोड़ा सा बढ़ गया है और ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछने जाने लगे हैं, और वो भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन जहाँ पे लोगों को डाउट होता है। तो चलिए धीरे धीरे इन हर एक चीज़ को समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं जो आज का एपिसोड है। तो मैं स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको बेसिक्स जो है उनको समझाऊंगा, जो आपकी इलेवन ट्वेल्थ है उसको थोड़ा सा समझेंगे। बट सब्जेक्ट का जो टॉपिक का नाम है मेरा वो है सेमीकंडक्टर फिजिक्स। अब ये सेमीकंडक्टर क्या होता है इसको जरा समझते हैं, ठीक है। आपने दो तीन नाम सुने होंगे। आ, सबसे पहला अगर मैं बात करूं तो इंसुलेटर आपने सुना होगा, इंसुलेटर। दूसरा आपका कंडक्टर आपने सुना होगा। अब एक और चीज आ गई है सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर।
देखो एब्सोल्यूट कोई भी चीज़ नहीं होती, मतलब आप एब्सोल्युटली ये नहीं बोल सकते, जैसे आयरन है मान लीजिए या कॉपर है, आप एब्सोल्युटली नहीं बोल सकते कि कॉपर एक कंडक्टर है। कॉपर कंडक्टर है एट लो फ्रीक्वेंसी, ठीक है, बट जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी मैं बढ़ाऊंगा, सप्लाई फ्रीक्वेंसी या करंट या वोल्टेज की जो फ्रीक्वेंसी है, वो आपका उसका जो नेचर है वो बदलना शुरू हो जाएगा। आपने अगर मैक्सवेल इक्वेशंस में पढ़ा हो ये चीज़ कि कंडक्शन करंट और एक डिस्प्लेसमेंट करंट होता है, जब डिस्प्लेसमेंट करंट डोमिनेट करना शुरू कर जाता है तो उस केस में वो जो कंडक्टिंग प्रॉपर्टीज होती हैं वो बदलना शुरू हो जाती हैं। खैर मैं उसमें नहीं जाना चाहूँगा। मैं अगर मैं कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं कि number of carrier पर सेंटीमीटर क्यूब, अगर मैं वन सेंटीमीटर क्यूब का अगर मैं वॉल्यूम ले लूं तो इंसुलेटर में, कंडक्टर में और सेमीकंडक्टर में क्या होते हैं नंबर ऑफ कैरियर। तो अगर मैं इंसुलेटर की बात करूं तो नंबर ऑफ कैरियर जिनकी वजह से करंट बनता है, ध्यान रखिएगा, नंबर ऑफ कैरियर की अगर मैं बात करूं तो नंबर ऑफ कैरियर इसमें जो होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। इंसुलेटर तब बनता है जब नंबर ऑफ कैरियर कम हो जाए, करंट आपका इससे कम बनेगा। फिर पर सेंटीमीटर क्यूब पर सीसी आपके इतने कैरियर होंगे, इससे लेस होंगे। वहीं पे अगर मैं कंडक्टर की बात करूं तो कंडक्टर में नंबर ऑफ कैरियर जो होते हैं दोस्तों वो आपके greater than approximately ten is power twenty one पर सीसी, इससे जब ज्यादा होंगे तो उसको हम बोलेंगे कंडक्टर। अब इंसुलेटर की अगर मैं, सेमीकंडक्टर की अगर मैं बात करूं तो सेमीकंडक्टर में आपका इनके बीच की रेंज होती है। नंबर ऑफ कैरियर जो होते हैं इंसुलेटर में, नंबर ऑफ कैरियर वो आपके अप्रोक्सीमेटली इस रेंज के अंदर होते हैं, ठीक है, इस रेंज के अंदर होते हैं। ये आपका सेमीकंडक्टर के अंदर कैरियर होंगे। सेमीकंडक्टर कंडक्टर से अलग क्यों होता है, उसके अंदर ऐसी क्या चीजें होती हैं जो इसको डिफरेंशिएट कर देती हैं, वो जरा डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कंडक्टिविटी की या रजिस्टिविटी, तो कंडक्टिविटी या फिर रजिस्टिविटी, कंडक्टिविटी या फिर रजिस्टिविटी की अगर मैं बात करूं तो सेमीकंडक्टर में आप कंडक्टिविटी या फिर रजिस्टिविटी की ट्यूनिंग कर सकते हो। ये एक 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 एक, एक यूनिक प्रॉपर्टी आप ये बोल सकते हो इसकी, सेमीकंडक्टर की। इसकी आप ट्यूनिंग कर सकते हो, आप कंडक्टिविटी बढ़ा सकते हो, आप कंडक्टिविटी कम कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी ट्यूनिंग पॉसिबल है सेमीकंडक्टर में, इसकी ट्यूनिंग कर सकते हो आप, इसको कम ज्यादा कर सकते हो कंडक्टिविटी को। कैसे करते हैं, उसके लिए आपको कैरियर को चेंज करना पड़ेगा। जो नंबर ऑफ कैरियर जो करंट फ्लो कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं उनको आपको चेंज करना पड़ेगा। और उसके कई सारे मेथड हैं। कौन कौन से मेथड हैं? सबसे पहले डोपिंग, आप पढ़ोगे आगे देखना। डोपिंग में क्या होता है बेसिकली, जैसे आपने देखा होगा प्लेयर जैसे डोप करते हैं ना, वो क्या करते हैं, कुछ इंजेक्ट कर लेते हैं अपने अंदर, ठीक है, डोप डोप टेस्ट होते हैं, आपको पता ही होगा। तो ऐसे ही हम सेमीकंडक्टर में डोपिंग करते हैं, मतलब कुछ इंप्योरिटीज को ऐड करते हैं। तो किसी जगह पे वो डोपिंग इलीगल है, किसी जगह वो लीगल है। तो सेमीकंडक्टर में हमारे लिए डोपिंग लीगल है, ठीक है। तो खैर हम उसमें डोप करेंगे और इंप्योरिटीज हम ऐड करेंगे और उससे हमारे पास जो कंडक्टिविटी है वो चेंज हो सकती है।
ये पहला पॉइंट है। दूसरा तरीका है बाय हीटिंग, हीट करके भी आप कंडक्टिविटी को चेंज कर सकते हो, नंबर ऑफ कैरियर को चेंज कर सकते हो, इनको वेरी कर सकते हो, ठीक है। तीसरा पॉइंट है बाय शाइनिंग लाइट और इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेशन लाइट शाइन करके भी आप कंडक्टिविटी को चेंज कर सकते हो। तो बेसिकली इसमें ये एक अच्छी चीज है कि आप इसकी कंडक्टिविटी को ट्यून कर सकते हो सेमीकंडक्टर में, इसीलिए ये हमें पसंद है, ठीक है। नंबर टू, ये और कैसे अलग है बाकी लोगों से, मेटल से कैसे अलग है? तो सबसे पहले मैंने बताया कंडक्टिविटी के बारे में। अब दूसरी आ, बात करते हैं, इसमें करंट जो फ्लो करता है, करंट जो फ्लो करता है उसको जरा देखते हैं। करंट की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो अगर आप मेटल में देखें तो मेटल में अगर आपने ओम्स लॉ पढ़ा है तो मेटल के अंदर जो करंट होता है वो J equal to sigma E से आप निकालते हो, ठीक है। J is current density, इसको बोलते हैं कंडक्शन करंट डेंसिटी, ठीक है। E is the electric field. इस करंट को मैं ड्रिफ्ट करंट भी बोल सकता हूं, इसको मैं ड्रिफ्ट करंट भी बोल सकता हूं। ड्रिफ्ट करंट मैं क्यों बोल रहा हूं? बिकॉज uh, जो करंट आपके पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से आता है उस करंट को हम लोग ड्रिफ्ट करंट बोलते हैं दोस्तों। तो हम जैसे मेटल में आपने देखा होगा हम पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं दो पॉइंट के बीच में, और उसकी वजह से आपका जो अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनके ऊपर फोर्स लगता है, और फोर्स लगता है तो आपका उसमें करंट फ्लो करता है, ठीक है। करंट जो है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करना स्टार्ट करते हैं, तो इसको हमने ड्रिफ्ट करंट का नाम दिया। अब यहां पे सेमीकंडक्टर में तीन तरह के करंट बनेंगे, कौन कौन सा? एक बनेगा ड्रिफ्ट करंट, एक बनेगा ड्रिफ्ट करंट, दूसरा डिफ्यूजन करंट, आप देखोगे आगे, और एक है thermo electric current, thermo electric current. तो यहां पे आपको तीन तरह के करंट देखने को मिलेंगे। अब आप बोलोगे सर ड्रिफ्ट करंट क्या होता है? जो ड्रिफ्ट करंट होता है दोस्तों वो होता है ड्यू टू पोटेंशियल डिफरेंस, और आप बोल सकते हो ड्यू टू पोटेंशियल ग्रेडियंट, उसकी वजह से हमारे पास ड्रिफ्ट करंट आता है। जैसे आपने मेटल में देखा है, मेटल में केवल यही करंट होता है, सेमीकंडक्टर में अकेला ये नहीं होता, और भी होता है डिफ्यूजन करंट। अब आप बोलोगे सर ये डिफ्यूजन करंट क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं डिफ्यूजन करंट क्या है। मेनली सोचिए आपने कोई रूम के अंदर कहीं पे स्प्रे किया, कोई डिओड्रेंट स्प्रे किया, तो उससे क्या होता है, एक जगह पे कंसंट्रेशन ज्यादा है, दूसरी जगह पे दूसरे कॉर्नर में रूम के कंसंट्रेशन कम है, तो क्या होता है वो जो स्प्रे होता है हमारा जो वो हायर कंसंट्रेशन से, जहां पे उसके पार्टिकल ज्यादा है, higher concentration to lower concentration, वो एक्सपेंड होता है, वो मतलब बाहर की तरफ जाता है, वो बेसिकली डिफ्यूज हो रहा है, तो इसलिए उसको क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन करंट। सोचिए अगर आपने कोई टायर में हवा भरी और उसको पंचर कर दिया, पंचर करने से क्या होगा, जो अंदर की जो हवा है वो बाहर की तरफ डिफ्यूज होगी, higher pressure to lower pressure आएगी, ठीक है ना। उस करंट को डिफ्यूजन करंट बोलते हैं। So this is due to due to concentration gradient, concentration difference की वजह से होगा। एक तरफ हायर कंसंट्रेशन है कैरियर की और एक तरफ लोअर कंसंट्रेशन, तो हायर टू लोअर डिफ्यूज होते हैं कैरियर, उसकी वजह से करंट बनता है।
एक है thermo electric current. Thermo electric current क्या होता है? Because of temperature gradient, temperature change की वजह से। एक तरफ ज्यादा टेम्परेचर कर दो मटेरियल के अंदर और एक तरफ लोअर टेम्परेचर कर दो, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, इधर टी वन है मान लीजिए, इधर टी टू है, तो T one greater than T two आप कर दो, तो उससे क्या होगा, higher temperature to lower temperature आपका जो करंट है वो फ्लो करेगा। इस करंट को हम क्या बोलेंगे, थर्मो इलेक्ट्रिक करंट। तो मेनली ये कुछ डिफरेंस है जो आपको मेटल से अलग बना देते हैं सेमीकंडक्टर को। इवन मैं आपको एक बात और बताऊं, सेमीकंडक्टर में जो रेजिस्टेंस होता है मटेरियल का, मैंने बताया रेजिस्टिविटी को चेंज कर सकते हो, इवन रेजिस्टेंस नेगेटिव भी आ सकता है सेमीकंडक्टर में। आप देखेंगे कि रेजिस्टेंस आपका नेगेटिव भी हो सकता है सेमीकंडक्टर के अंदर। आगे आप पढ़ेंगे इस चीज़ को, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से हमारे पास आ, कैसे ये अलग होता है। अब इसके टाइप की बात करते हैं, कितने तरह का हमारा सेमीकंडक्टर होता है। जो हमने मैंने आपको सेमीकंडक्टर बताया, अब वो वो दो तरह का हम लोग मेनली इसको मानते हैं। तो एक टाइप होती है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक होता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और दूसरा है हमारे पास एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। अब ये क्या होता है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की अगर मैं बात करूं तो उसको आप बोल सकते हो प्योर सेमीकंडक्टर। हालांकि प्योर वर्ड मुझे नहीं यूज करना चाहिए, बट फिर भी आप बोल सकते हो जिसमें इलेक्ट्रॉन और होल बराबर होते हैं, इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन और होल की कंसंट्रेशन बराबर हो गई। अब ये क्या होते हैं होल, वो हम आगे देखेंगे अभी होल क्या होते हैं, बट आप अभी के लिए फिलहाल ये याद रखिए कि इलेक्ट्रॉन और होल इसमें बराबर होते हैं इंट्रिंसिक में, जबकि एक्सट्रिंसिक में डोपिंग होती है, उसमें इंप्योरिटी हम लोग ऐड करते हैं। तो या तो n ग्रेटर देन p होगा या p ग्रेटर देन n होगा। P माने hole, P for positive, N for negative. N का मतलब इलेक्ट्रॉन है, P का मतलब होल है। वो आगे देखेंगे कि होल क्या चीज होती है। ये बेसिकली ये चार्ज कैरियर है और कुछ नहीं है, और ये कैसे बनते हैं वो देखेंगे अभी हम, ठीक है ना। तो मैंने बताया दो तरह का आपका सेमीकंडक्टर होता है, एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक एक्सट्रिंसिक। एक्सट्रिंसिक में आपकी इंप्योरिटी ऐड करते हैं, ये एन टाइप या पी टाइप दो तरह का हो सकता है, N type and P type. थोड़ा बहुत आपको पता भी होगा वैसे, एन टाइप या फिर पी टाइप, दो तरह का हमारा ये होता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। ये कैसे बनता है वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। अच्छा, मेनली अगर मैं एटॉमिक मतलब जो क्रिस्टल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बताऊं, या फिर आप बोल सकते हो कि जो एटम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बताऊं, एटॉमिक जो क्रिस्टल होते हैं जो उनके उस तरह से अगर मैं रिप्रेजेंट करूं तो मैं बोल सकता हूं सेमीकंडक्टर हमारा दो तरह का होता है, एक सिंपल सेमीकंडक्टर होता है, एक कंपाउंड सेमीकंडक्टर होता है। सिंपल सेमीकंडक्टर मतलब जैसे सिलिकॉन या जर्मेनियम हो गया, जिनमें एक तरह का एक तरह के एटम होते हैं पूरे क्रिस्टल में। और कंपाउंड सेमीकंडक्टर का मतलब है जिसमें दो दो हम लोग मर्ज कर देते हैं, जैसे गैलियम आर्सेनाइड हो गया, इंडियम फॉस्फाइड हो गया, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास आ, आ, ये हमारे कंपाउंड सेमीकंडक्टर बन जाएंगे। कंपाउंड सेमीकंडक्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनको भी हम लोग देखेंगे आगे। आप पढ़ोगे direct band gap, indirect band gap, तो उसमें ये सब यूज़ होगा। तो चलिए दोस्तों, <clears throat> ये मैंने आपको बताया कि सेमीकंडक्टर कितने तरह का होता है और आ, कैसे वो मेटल से डिफरेंट है, ठीक है।
सेमीकंडक्टर तो मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप ये सब्जेक्ट अच्छे से समझते हो तो बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो केवल सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में ही डील करती हैं, जैसे आपका टेक्सस हो गया, आपके एनएक्सपी हो गई, ठीक है, और भी कई कंपनीज हैं जो इन सब्जेक्ट्स इस, इस टॉपिक पे डील करती हैं, ठीक है। और अगर आप ये सब्जेक्ट अच्छा कर लेते हो तो आप उन कंपनीज को अप्रोच कर सकते हो और उनके ऊपर आप उनको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आजकल जितने भी हम डिवाइसेस देखते हैं, हर डिवाइस के अंदर सेमीकंडक्टर है, हर चीज़ें सेमीकंडक्टर से मिलकर बनी हुई है। टेक्नोलॉजी एकदम एकदम फास्ट रेट से बढ़ी है सेमीकंडक्टर डिवाइसेस आने के बाद, इसलिए ये सब्जेक्ट पढ़ना ज़रूरी हो गया है और इसको आप थोड़ा सा तरीके से चलेगा, तरीके से पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे बेसिक्स में सेमीकंडक्टर, सबसे पहला जो हम जो एलिमेंट हम पढ़ने वाले हैं, वैसे तो ग्रुप नंबर फोर आपने पीरियोडिक टेबल में देखा होगा, वो सेमीकंडक्टर की कैटेगरी में आते हैं, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है। उनमें क्या होता है, आउटरमोस्ट सेल जो होती है उसमें जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो आपके चार होते हैं। तो ग्रुप नंबर फोर जो एलिमेंट है वो मेनली इस कैटेगरी में आएंगे सेमीकंडक्टर में। तो सबसे पहले हम सिलिकॉन की बात करते हैं, जो सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है, एटॉमिक नंबर इसका फोर्टीन होता है। और अगर मैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताऊं आपको तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P two. तो आप देख सकते हो जो एन इक्वल टू थ्री के लिए जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर अगर मैं एन इक्वल टू थ्री ले लूं, उससे आउटर मोस्ट मेरे पास सेल बनेगी और उसमें चार इलेक्ट्रॉन आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे, फोर इलेक्ट्रॉन आपके वैलेंस है। अब स्टेबल होने के लिए क्या चाहिए इसको? स्टेबल होने के लिए चार और चाहिए, क्योंकि आउटर मोस्ट जो होती है, आउटर मोस्ट सेल जो होती है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन मेरे पास होने चाहिए ना स्टेबिलिटी के लिए, तो इसको चार और चाहिए। अब वो चार कैसे बनाएगा ये, ठीक है, ये बॉन्डिंग बनाएगा किसके साथ? अगर मैं सिलिकॉन क्रिस्टल ले लूं तो बाकी चार सिलिकॉन के साथ और बॉन्डिंग बनाएगा ये। क्यों? Because her silicon covalent bond बनाएगा, हर सिल, हर सिलिकॉन का जो एटम होगा वो इसके एक एक इसके साथ शेयर करेगा। तो सोचिए अगर इसके सराउंडिंग में चार हैं, अगर इसके सराउंडिंग में चार सिलिकॉन एटम और आ गए तो हर सिलिकॉन एटम एक एक इसके साथ शेयर कर देगा। चार इसके पास पहले से ही है, चार अगर और आ गए तो आठ इसके पास पूरे हो जाएंगे, इसका मतलब ये स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली उसको हम सिलिकॉन क्रिस्टल बोलेंगे। तो अगर मैं इसका जो इसका जो यूनिट सेल है, अगर सिलिकॉन क्रिस्टल की अगर मैं यूनिट सेल दिखाऊं आपको तो वो इस तरह की मेरे पास यूनिट सेल बनेगी। जरा देखिए इसमें क्या है, बेसिकली जो सिलिकॉन एटम रखे गए हैं, मैं यूनिट सेल की बात कर रहा हूं, ये ध्यान दीजिएगा, यहां से लेकर यहां तक की जो सिलिकॉन क्रिस्टल है, तो सिलिकॉन क्रिस्टल में ये जो डिस्टेंस होगी ये बनती है 5.43 एंगस्ट्रॉम, अप्रोक्सीमेटली इतनी होती है एक एटम से दूसरे एटम के बीच की जो डिस्टेंस है, that is, इसको मैं ए नाम दे देता हूं, दिस इज ए, ठीक है, इंटरएटॉमिक डिस्टेंस है मेरे पास ये, ठीक है। अब सुनिए, हर एटम जो है वो चार के साथ, चार सिलिकॉन की, ये थ्री डी पिक्चर है बेसिकली, तो मैं आपको टू डी में सिंपल में बता दूंगा, लेकिन एक बार इसको समझते हैं ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है। हर यूनिट सेल में आपके देखते हैं कितने एटम एग्जिस्ट करते हैं एक यूनिट सेल में। और दूसरी बात, हर एटम जो होगा वो चार सिलिकॉन के साथ बॉन्डिंग बनाएगा। वो कैसे बनाता है जरा देखिए, ये थ्री डी पिक्चर है, मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। जैसे अगर आप ये चार कलर, ये इनको मैंने थोड़ा डिफरेंट कलर का यूज किया है। अब जरा देखिए, अगर मैं देखूं तो या इसकी जो पोजीशन है अगर मैं वो देखना चाहूं वो कहां पे आएगी। ये पूरी डिस्टेंस ए है, तो यहां से आप ए बाई फोर आ जाओ इधर, ए बाई फोर आ जाइए आप इधर आगे की तरफ। थोड़ा सा इसको रब करता हूँ एक मिनट में, थोड़ा कलर यूज़ करता हूँ एक बार, सो that आप थोड़ा सा इसको देख सकें। तो मे बी मैं रेड कलर यूज़ कर रहा हूँ। तो जरा देखिए दोस्तों, यहाँ से आप यहाँ पे आ जाओ, this distance is A by four, ठीक है। उसके बाद आप अंदर की तरफ चलो ए बाई फोर, और फिर आप ऊपर की तरफ आ जाओ अगेन ए बाई फोर। अब आप यहां पे आ जाओगे, शुरुआत आपने यहां से की थी, तो यहां से ए बाई फोर बाहर की तरफ, फिर अंदर की तरफ, जैसे जिसे जो ये है ना, ऐसे ए बाई फोर अंदर और फिर ऊपर ए बाई फोर। तो अप्रोक्सीमेटली इस तरह से ये एटम रखा होता है। और ये जो एटम है ये नियरेस्ट जो एटम होंगे उनके साथ ये अपनी कोवालेंट बॉन्डिंग बनाएगा। अब नियरेस्ट कौन कौन से हैं जरा देखिए, इस पे अगर आप ध्यान से देखें यूनिट सेल को, तो इसके जो कॉर्नर है वहां पे एक एक एटम रखा गया है। तो सिंपल क्यूबिक तो ये हो गया, सिंपल क्यूबिक में क्या होता है, कॉर्नर पे एटम रखे होते हैं, ठीक है। तो आठ तो मेरे पास ये कॉर्नर पे हो गए, फिर फेस सेंटर पे रखे गए। जरा देखिए, ये मेरे फेस सेंटर है, तो छह फेस फेसेस है मेरे पास। हर फेस के सेंटर पे आपका एक एटम रखा जाएगा, तो हर फेस के सेंटर पे एक एटम रखा गया है। ये फ्रंट फेस जो है ना, सामने वाला जो फेस है उसका सेंटर है ये, और ये जो है ये बैक फेस जो है उसका सेंटर है। ये साइड वाले का फेस सेंटर है, ये इसका फेस सेंटर है। तो इस तरह से, तो ये फेस सेंटर पे आपके एटम रखे गए हैं। और, और कौन सा एटम है, और ऐसे अंदर की तरफ है। लेकिन आप मुझे बताओ, <clears throat> ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं ये देखना चाहूं कि पर यूनिट सेल कितने एटम हैं, number of atom per unit cell, मैं अगर ये निकालना चाहूं तो जरा देखते हैं कैसे निकालें। Number of atom, number of atom per unit cell, per unit cell. अब ये कैसे निकालेंगे, एक यूनिट सेल में कितने एटम है, मुझे ये चाहिए। मुझे एक बात बताइए, जो कॉर्नर वाला एटम है, कॉर्नर वाले एटम है, इनका कितना हिस्सा एक सेल में यूज हो रहा है, वन एट्थ, ठीक है, वन एट्थ, क्योंकि ऐसे ऐसे क्यूबिक सेल और भी तो होंगे ना, ठीक है। तो वन एट्थ हिस्सा इस यूनिट सेल में इसका यूज हो रहा है, इसका भी वन एट्थ, इसका भी वन एट्थ, इसका भी वन एट्थ, इसका भी, तो ऐसे कितने हैं टोटल? टोटल आठ है मेरे पास जो कॉर्नर पे लगे हुए हैं। तो आठ एटम जो है उनका वन एट्थ हिस्सा एक यूनिट सेल में यूज हो रहा है, वन एट्थ हिस्सा जो है वो एक यूनिट सेल में यूज हो रहा है। तो इसका मतलब आप बोल सकते हो one atom, मतलब इफेक्टिव जो नंबर ऑफ एटम आएंगे वन एटम कॉर्नर की वजह से इस यूनिट सेल के अंदर काउंट होगा। दूसरी बात, उसके बाद फेस सेंटर, जो एक फेस है वो दो यूनिट सेल में पार्टिसिपेट करता है। एक फेस, एक फेस जो होगा वो कॉमन होगा, साइड में जो एक और यूनिट सेल आएगी उसमें। तो ये जो एटम है इसका आधा हिस्सा एक में जाएगा, आधा हिस्सा दूसरे में जाएगा। इसका मतलब आप बोल सकते हो कि मेरे पास टोटल छह, मेरे पास छह, अ, फेसेस हैं, तो छह फेस सेंटर है और उनको हाफ कर दो आप, तो कितना बन गया बताइए, थ्री। इसका मतलब तीन एटम इस यूनिट सेल में किसकी वजह से आएंगे, फेस की वजह से आएंगे। जो फेस सेंटर्ड एटम होता है हमारे पास उसकी वजह से तीन एटम इसके अंदर बनेंगे। अब उसके बाद देखिए ये कितने हैं जो ऐसे A by four, A by four है, असल में चार है, होने चाहिए आठ। क्यों भाई? क्योंकि टोटल कॉर्नर से देखो ना, कॉर्नर वाले के साथ बने हुए ना ये। अगर इसका नियरेस्ट मैं देखूं किसके साथ कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाएगा, तो जो नियरेस्ट एटम है इसके पास नियरेस्ट कौन कौन से होंगे सोचिए। एक आपका सेट जो आप रूम है उसका एक कॉर्नर ले लीजिए, उससे ए बाई फोर एक तरफ आइए, ए बाई फोर दूसरी तरफ और ए बाई फोर ऊपर की तरफ आए। अब सोचिए उसके नजदीक चार कौन कौन से हैं, तो इसके नजदीक अगर मैं चार एटम देखूंगा तो सबसे पहला तो यही है, इसके साथ है। फिर उसके बाद ये जो फेस सेंटर है ये वाला है, और ये साइड वाली जो फेस है क्योंकि ये सबसे पास में है उसके साथ बनेगा। ये बहुत दूर है भाई, इसके साथ नहीं बनाएगा, और एक सामने वाला जो फेस है उसके साथ ये बॉन्डिंग बनाएगा। तो आप ये कह सकते हो चार एटम इस तरह से ये बनाएगा जो सबसे नियरेस्ट होंगे। तो ऐसे ही हर एक कॉर्नर जो होगा वो ऐसे बनाएगा चार के साथ। सही बात है भाई, हर एक कॉर्नर बनाएगा। बट मुझे एक बात आई है, अगर मैं सिमेट्रिसिटी को देखूं तो मैं ये बोल सकता हूं इन चार में से, इन आठ, आठ कॉर्नर जो है मेरे पास, इन आठों में से चार ऐसे होंगे जो इसके अंदर की तरफ लाई करेंगे और चार एटम ऐसे होंगे जो बाहर के, जो सराउंडिंग में और भी तो यूनिट सेल आएंगे उनके अंदर लाई करेंगे। तो इसका मतलब आप ये बोल सकते हो कि कितने एटम पर सेल आपके यूज हुए बताओ, क्योंकि जो अंदर की तरफ जो एटम है वो तो पूरा ही एक यूनिट सेल के अंदर हो गया ना। तो ऐसे ऐसे कितने एटम है बताओ, चार, आठ में से आधे इसके अंदर होंगे, आधे जो सराउंडिंग की जो सेल होंगी उनके अंदर चले जाएंगे अगर मैं सिमेट्री को फॉलो करूं तो। तो इसका मतलब चार एटम जो हैं ये जो अंदर की तरफ लाई कर रहे हैं, इस यूनिट सेल के अंदर लाई कर रहे हैं, वो हो जाएंगे। तो आप बताओ टोटल कितने एटम हुए पर यूनिट सेल? तो पर यूनिट सेल कितने एटम हो गए, आठ। एक यूनिट सेल में आठ एटम है, ठीक है। अब ये इंटरेस्टिंग है, जरा ध्यान दें। नंबर, नंबर मैं एटॉमिक कंसंट्रेशन निकालने वाला हूं सिलिकॉन की क्या होगी। मुझे बताइए वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल क्या होगा। Volume of unit cell, unit cell का वॉल्यूम कितना आएगा, इसकी जो इंटरएटॉमिक डिस्टेंस है that is a which is, uh, 5.43 into ten square minus ten, और इसका आप क्या ले लो, क्यूब। तो ये क्या हो गया, ये मेरे पास एक एटॉमिक सेल का वॉल्यूम आ गया। अब मुझे देखने हैं number of atom, number of silicon atom Per centimetre cube, per centimetre cube मुझे ये देखने हैं। अब ये कैसे निकाले? एक सेंटीमीटर क्यूब का मतलब है ten power minus six metre cube, ये मेरा वॉल्यूम है। इतने मीटर क्यूब वॉल्यूम के अंदर कितने एटम लाई करेंगे? मुझे एक बात बताओ, इतने वॉल्यूम के अंदर कितनी यूनिट सेल लाई करेंगे, पहले ये देखते हैं। एक यूनिट सेल का वॉल्यूम ये है और मुझे देखना है इतने वॉल्यूम के अंदर कितने यूनिट सेल लाई करेंगे। तो क्या कर दो आप, ten power minus six divide by, इसको डिवाइड कर दो five point four three into ten power minus ten और इसका क्या हो जाएगा क्यूब। इतनी यूनिट सेल जो है एक सेंटीमीटर क्यूब के अंदर लाई करेंगे। और एक सेंटीमीटर क्यूब के अंदर अगर, सॉरी, इतनी यूनिट सेल आ गई मेरे पास, ये किसके अंदर है बताओ? One CC, one centimetre cube के अंदर है। अब एक यूनिट सेल के अंदर कितने एटम है बताओ? आठ। तो ये है number of unit cell one CC के अंदर, और एक यूनिट सेल के अंदर आठ एटम है, तो टोटल कितने एटम हो गए बताओ? इसको मल्टीप्लाई कर दो एट से, इतने एटम मेरे पास क्या होंगे पर सीसी होंगे। एक सेंटीमीटर क्यूब जो मेरे पास वॉल्यूम है उसके अंदर इतने एटम्स आएंगे। पहले मैंने नंबर ऑफ यूनिट सेल निकाल ली और फिर मैं जानता हूं एक सेल के अंदर आठ एटम है, तो इतने यूनिट सेल के अंदर कितने एटम आएंगे, इंटू एट कर दिया। और इसकी जो वैल्यू आएगी जो मैंने कैलकुलेट की है दोस्तों, वो जो वैल्यू है that is five into, आप बिल्कुल एग्जैक्टली फाइव आएगी, आप देखना may be four point nine nine something कुछ आएगा, ठीक है। Five into ten is to power twenty two atoms per CC, ये मेरी एटॉमिक कंसंट्रेशन है दोस्तों। पर सीसी इतने एटम्स मेरे पास इसमें एग्जिस्ट करेंगे, ध्यान दीजिएगा, पर सीसी मेरे पास इतने एटम होंगे। अब आप मुझे बताओ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? एक एटम के पास कितने बताओ? एक एटम के पास चार इलेक्ट्रॉन वैलेंस है, आउटरमोस्ट सेल में चार इलेक्ट्रॉन है। तो आप बताओ total number of valence electron कितने होंगे? Number of valence electron, number of valence electron, तो कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे बताओ? हाँ, पर सेंटीमीटर क्यूब पर सीसी मुझे देखना है। तो आप बताइए एक एटम के पास चार हैं तो इतने के पास कितने हो जाएंगे? Four into five into ten power twenty two. तो इसका मतलब आप बोल सकते हो two into ten power twenty three electrons, electrons per CC, इतने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे दोस्तों। अब ये आगे चल के स्टेट्स में कन्वर्ट होंगे, आगे चल के मैं आपको बताऊंगा ये स्टेट्स बनेंगी ये, ठीक है, वो मैं आप, आपको आगे बताऊंगा, बट फिलहाल आप बस ये याद रखिए कि नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं मेरे पास पर सीसी। तो इतने एटम्स पर, इतने इलेक्ट्रॉन्स पर सीसी हमारे पास सिलिकॉन में आएंगे। तो मैंने आपको थोड़ा सा सिलिकॉन का स्ट्रक्चर समझाया कि सिलिकॉन में क्या होता है। अगर इसी सिलिकॉन को अगर मैं टू डी में देखूं तो ये तो थ्री डी पिक्चर थी, अगर मैं सिलिकॉन को टू डी में देखना चाहूं तो मैं ये बोल सकता हूं इसका जो पिक्चर बनेगी वो कुछ इस तरह की होगी दोस्तों। हर एक सिलिकॉन जो है वो अपने दूसरे सिलिकॉन के साथ, ये क्रिस्टलाइन इन नेचर होता है, सिलिकॉन क्रिस्टल जो होता है क्रिस्टलाइन इन नेचर होता है, तो इस तरह का मेरे पास ये बन जाएगा दोस्तों।
ठीक है, इस तरह का ये बनेगा। इसके जो आउटरमोस्ट सेल में जो चार इलेक्ट्रॉन हैं वो अपने इस पड़ोसी के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन ऐसे शेयर करेंगे, कोवेलेंट बॉन्डिंग बनेगी यहाँ पे, और ऐसे ऐसे अपने ये आठ पूरे कर लेगा, ऐसे ये वाला अपने आठ पूरे करेगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास ये टू डी स्ट्रक्चर आप इसका बना सकते हो, इसको टू डी में भी आप दिखा सकते हो। उम्मीद है आपको ये समझ आया कि सिलिकॉन का क्रिस्टल कैसा होता है और उसमें कितने एटम्स आपके एग्जिस्ट करते हैं पर सीसी, कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन पर सीसी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> थोड़ा सा बेसिक पे आते हैं, थोड़ा सा बेसिक पढ़ते हैं, बिकॉज मैं थोड़ा सा जल्दबाजी कर गया और मैं थोड़ा सा आगे जंप कर गया। बट अगर मुझे सेमीकंडक्टर की या कोई भी आप सिलिकॉन लो या जर्मेनियम लो, कोई भी लो, अगर आप इसकी इलेक्ट्रिकल या ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज पढ़ना चाहते हो तो हमारे पास दो तरह के मॉडल हम पढ़ेंगे। दो मॉडल से आप इस चीज़ को पढ़ सकते हो, जो इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज या फिर आपकी ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज जो है उसके लिए हम दो तरह के मॉडल हम पढ़ेंगे। कौन कौन सा? एक है हमारे पास बैंड मॉडल, एक है हमारे पास बैंड मॉडल और दूसरा है हमारे पास बॉन्ड मॉडल। एक है बैंड मॉडल और एक है बॉन्ड मॉडल। अब बॉन्ड मॉडल को बाद में देखेंगे, ये थोड़ा सा क्वालिटेटिव एनालिसिस हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा मैथमेटिक्स कम यूज होगा, थोड़ा सा थ्योरी यूज होगी। बट सबसे पहले बैंड मॉडल पढ़ते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इससे आप एनर्जी बैंड पढ़ोगे, एनर्जी के बारे में कंसेप्ट पढ़ोगे, और एनर्जी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एनर्जी का कंसेप्ट अगर आप सीख गए तो पूरा जो डिवाइसेस वाला सब्जेक्ट है वो आपके लिए बड़ा ही आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बैंड मॉडल पढ़ने वाले हैं कि बैंड मॉडल क्या कहता है और किस तरह से हमें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के बारे में क्या बताता है कि कंडक्टिविटी कैसे चेंज होती है, किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। ठीक है, तो वो चीज़ हमें पढ़नी है। लेकिन ये इतना आसान नहीं है बैंड मॉडल समझना। बैंड मॉडल समझने के लिए हमें बिल्कुल बेसिक पे जाना पड़ेगा, जो आपकी इलेवन ट्वेल्थ की कहानी थी, हमें वहां पे आना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वहां से। थोड़ा सा मैं बेसिक आज के एपिसोड में आपको बताऊंगा, मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया आपको सेमीकंडक्टर के बारे में और सिलिकॉन क्रिस्टल के बारे में। तो चलिए अब बैंड मॉडल के ऊपर बात करते हैं। बट बैंड मॉडल समझने के लिए हमें बेसिक पे आना पड़ेगा और स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन से। आपने नाम सुना होगा जे जे थॉम्सन और एक जीपी थॉम्सन। मे बी जे जे थॉम्सन जरूर सुना होगा, जीपी थॉम्सन का मुझे पता नहीं। जे जे थॉम्सन, उन्होंने कहानी स्टार्ट की और वो कहानी आज तक हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, और एक है जीपी थॉम्सन। क्या चीज कॉमन है दोनों में? कॉमन है थॉम्सन। ठीक है, <laughs> सच बताऊं तो ये बाप बेटे थे। ठीक है, जे जे थॉम्सन के बेटे थे आपके जेपी थॉम्सन। दोनों को नोबेल प्राइज मिला किस बात के लिए? इन्होंने बोला, इन्होंने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की। इन्होंने बोला कि electron is a particle, electron जो है वो पार्टिकल होता है, जैसे आपके डस्ट पार्टिकल होते हैं ना, ऐसे पार्टिकल होता है जिसके बाद अपना मास होता है। ठीक है, जेपी थॉम्सन ने बोला कि इलेक्ट्रॉन इज ए वेव, इनको भी नोबेल मिला, इनको भी नोबेल मिला, ठीक है। दोनों ने सही बात बोली, कैसे उसके लिए पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें इन्होंने बोला कि electron is a particle, electron is a particle, electron को पार्टिकल इन्होंने बोला, ठीक है। बाद में चल के हमें वेव के बारे में पता चला कि इलेक्ट्रॉन भी एक वेव की तरह बिहेव करता है, कैसे वो देखेंगे। और फिर आपका जो ड्युअलिटी है, wave particle duality, वो डेवलप हुई, ठीक है। तो वहां तक मुझे समझना है चीज़ों को। पहली बात, ये वेव जो है ये क्या चीज़ होती है, इसको भी थोड़ा समझ लेते हैं, थोड़ा बेसिक से आता है। वेव क्या होती है? वेव अगर मैं किसी को डिफाइन करूं वेव को, तो मैं ये बोल सकता हूं ऐसा, ऐसी चीज़ जिसमें पीरियोडिक नेचर होता है चीज़ों का, ठीक है, जो बार बार वही चीज़ आती है। जैसे आपने देखा होगा वाटर वेव, ठीक है, पानी जो वेव होती है वो, ठीक है, वो बार बार वही रिपीट करती है ना, वो जो ऊपर वाला जो उसका जो एम्पलीट्यूड होता है बार बार आता है, एम्पलीट्यूड में भी डिफरेंट, ठीक है ना। बट वेव को आप समझिए कि वेव क्या होती है जिसमें पीरियोडिक नेचर होता है, ठीक है। अब अगर मैं इसको मैथमेटिकली डिफाइन करूं तो वेव को मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करें? अब यहां पे मैं दो तरह की वेव आपको बताऊंगा, दो तरह की मेनली वेव हम पढ़ने वाले हैं। थोड़ा बेसिक है भाई, तो दो तीन एपिसोड बेसिक ही चलेगा, ठीक है। और ये अगर आप समझ गए तो आप देखना आपको बहुत कुछ समझ आ जाएगा। वेव में मैं दो तरह की वेव पढ़ने वाला हूं, बाद में मैं आऊंगा इसके ऊपर, ठीक है, कि कैसे वेव नेचर कैसे डेवलप हुआ, कैसे वेव नेचर बना। तो पहले एक बार वेव को समझ तो ले, उसके बाद ही तो वेव नेचर आप बता पाओगे, ठीक है। तो वेव को अगर मैं देखूं तो मैं ये बोल सकता हूं दो तरह की वेव मैं यहां पे पढ़ूंगा। कौन कौन सी? एक है ट्रैवलिंग वेव, एक है मेरे पास ट्रैवलिंग वेव, और एक है मेरे पास स्टैंडिंग वेव। स्टैंडिंग वेव, दो तरह की वेव इस सब्जेक्ट में मेनली मैं पढ़ूंगा। अब ये ट्रैवलिंग वेव और स्टैंडिंग वेव क्या होती है? अगर मान लीजिए मैं वन डायमेंशन का केस ले लूं, अगर मैं वन डी का केस ले लूं और कोई फील्ड है, मान लीजिए कोई भी फील्ड एफ है मेरे पास, और वो फील्ड जो है वो टाइम और स्पेस दोनों का फंक्शन है। अगर वो वेव है, अगर वो वेव फंक्शन है मेरे पास, वेव को रिप्रेजेंट कर रही है मान लीजिए, तो उसकी जो इक्वेशन बनेगी वन डायमेंशन में वो कुछ इस तरह की बनेगी दोस्तों, D F, D square F by D X square plus या माइनस कर दो, कुछ भी आप प्लस कर लो या माइनस कर लो, ठीक है, minus gamma square F equal to zero. ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है, दिस इज वेव इक्वेशन। अब इसमें जो गामा होगा that is known as propagation constant. आगे आप पढ़ोगे देखना, प्रोपेगेशन कांस्टेंट, इसको हम बोलते हैं propagation constant. It can be a complex number, ठीक है। तो इसका जो रियल पार्ट होगा दैट कैन बी अल्फा और इमेजिनरी पार्ट जे बीटा, ठीक है, ये आपने पढ़ा भी होगा जे बीटा। वैसे मैं इस सब्जेक्ट में के यूज करूंगा बीटा की जगह पे, तो एनीवे मैं के यूज कर लेता हूं क्योंकि आगे आप चल के देखना के मैं इसकी जगह के यूज करूंगा। तो अल्फा प्लस जे के ये बनेगा। This alpha is known as attenuation constant, attenuation constant, and this K is known as phase constant. Phase constant. Alpha जो होगा वो मेरा अटेन्यूएशन कांस्टेंट होता है और के जो होता है वो फेज कांस्टेंट होता है। अब इनका क्या मतलब है वो देखेंगे अभी हम। बट अगर मैं इस इक्वेशन को, इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व करूं तो इसका जो सॉल्यूशन आएगा वो किस तरह का आएगा वो मुझे देखना है। तो अगर मैं इसको सोल्व करूं दोस्तों, अगर मैं सिर्फ टाइम का, मैं टाइम हार्मोनिक फील्ड है ये, मैं इसको टाइम हार्मोनिक फील्ड ले रहा हूं। टाइम हार्मोनिक का क्या मतलब है दोस्तों? टाइम हार्मोनिक फील्ड, इसका मतलब है ये जो फील्ड है ये साइन या कोसाइन में वेरी कर रही है टाइम के साथ। जैसे साइन ओमेगा टी या कोस ओमेगा टी आ गया, इनको हार्मोनिक फील्ड बोलते हैं, sine omega t cos omega t, ठीक है ना, इनको हार्मोनिक फील्ड बोलते हैं। टाइम हार्मोनिक मतलब जिसके पास फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है ना। तो ये सब टाइम हार्मोनिक फील्ड है। तो इसका मतलब मैं टाइम को बाद में इंट्रोड्यूस करूंगा, टाइम को इंट्रोड्यूस करना मेरे लिए आसान है, उसको बाद में देखेंगे। मैं पहले विद रिस्पेक्ट टू स्पेस इसको सोल्व करना चाहता हूं, विद रिस्पेक्ट टू पोजीशन मैं देखना चाह रहा हूं। वन डी वेव है मेरे पास, वन डायमेंशनल वेव है, ठीक है। <clears throat> अब इसका जब सॉल्यूशन देखोगे दोस्तों तो वो जो सॉल्यूशन आएगा वो कुछ इस तरह का आएगा। अगर इसको आप लैपलास लगा दो तो इसका जो सॉल्यूशन बनेगा एफ एक्स आप बोल सकते हो, that will be equal to some constant a e की power alpha x, sorry gamma x, माफ कीजिएगा, ई की power gamma x plus b e की पावर माइनस गामा एक्स, इस तरह का सॉल्यूशन आएगा इसका। और गामा की जगह पे अगर मैं कोई जनरल, क्योंकि gamma is a complex number, general complex number है, तो अगर मैं ये पुट करूं तो ये बन जाएगा ए ई की पावर अल्फा एक्स इंटू ई की power j k x plus b e की power minus alpha x into e की पावर माइनस जे के एक्स। ये मेरे पास एफ एक्स का जो, जो इस, इस जो डिफरेंशियल इक्वेशन थी इसका सॉल्यूशन जो है वो कुछ इस तरह का आएगा दोस्तों। अब इसमें केवल पोजीशन है, अगर मैं टाइम को भी इंट्रोड्यूस कर दूं, क्योंकि मैं जानता हूं ये टाइम और स्पेस दोनों का फंक्शन है, तो अगर मैं टाइम को भी इंट्रोड्यूस कर दूंगा तो ये बन जाएगा ए ई की power alpha x into e की पावर, इसके साथ जे ओमेगा टी और लगा दो बस, सबके साथ जे ओमेगा टी और, क्योंकि टाइम हार्मोनिक फील्ड है ना, तो इनको आप जे ओमेगा टी का इमेजिनरी पार्ट ये रियल पार्ट ये, ठीक है ना, तो इसलिए मैं ई की पावर जे ओमेगा टी लगा देता हूं इसके साथ में, प्लस बी ई की power minus alpha x into e की पावर माइनस जे के एक्स। अच्छा यहाँ पे ई की पावर जे के एक्स भी आएगा भाई, ठीक है ना, ई की पावर जे के एक्स वो मैं लिखना भूल गया, ठीक है, ई की पावर जे के एक्स इंटू ई की पावर जे ओमेगा टी और यहाँ पे ई इंटू ई की पावर जे ओमेगा, मैंने जे ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर दिया टाइम को इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो जो पहला जो आएगा उसको अगर मैं देखूं तो ये जो बनेगा ये मेरे पास बनेगा ए ई की power alpha x into E की power j omega t plus k x, कुछ इस तरह का बनेगा पहले वाला, तो ये जे वाले जुड़ जाएंगे, ठीक है। और दूसरे वाला जो बनेगा वो बनेगा बी ई की power minus alpha x into E की पावर माइनस जे, या जे लिख लीजिए, जे लिख लीजिए omega t minus k x, omega t minus k x, ये दो इस तरह का सॉल्यूशन बनेगा। नाउ दिस इज वेव, ये वेव, वेव है भाई, ये मेरी बैकवर्ड ट्रैवलिंग वेव है, backward travelling wave, backward travelling wave. और ये जो है मेरे पास, ये है मेरे पास फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव। अब आप बोलोगे कैसे, ये है मेरे पास फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव। अब ये कैसे है, एक बैकवर्ड और एक फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव कैसे है, उसको जरा समझते हैं। मैंने बोला ये फॉरवर्ड है, ये बैकवर्ड है, जरा देखिए इसको। अगर मैं इसका रियल पार्ट ले लूं तो ये बनेगा बी ई की power minus alpha x, B को रियल मान रहा हूं एक मिनट के लिए, cos of omega t minus k x. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, बी ई की power minus alpha x cos of k x minus omega t, इस तरह से भी लिख सकते हो। अगर मैं अज्यूम कर लूं कि अल्फा जीरो है, सोचिए इफ अल्फा इज जीरो, ठीक है, अगर मैं अल्फा को जीरो कर लूं और बी को एक मिनट के लिए वन मान लेता हूं, नॉर्मलाइज्ड वैल्यू ले लेता हूं इसकी, मतलब इसके एम्पलीट्यूड से डिवाइड कर दो इसको, नॉर्मलाइज्ड वैल्यू ले लो, तो बी की वैल्यू को मैं वन मान लेता हूं और अल्फा की वैल्यू को एक मिनट के लिए जीरो मान लेता हूं। मैं मान लेता हूं कि ये जो प्रोपगेशन कांस्टेंट है प्योरली इमेजिनरी है, तो इन दैट केस आपकी जो वेव बनेगी वो बनेगी cos of k x minus omega t. अब जरा इसको प्लॉट करके देखते हैं अलग अलग टाइम पे किस तरह की वेव है ये। अब मैं इसको टाइम के साथ, मतलब पोजीशन के रेस्पेक्ट में प्लॉट करूंगा अलग अलग टाइम पे। सोचिए अगर मैं बोलूं at t equal to zero, अगर मैं टी की वैल्यू जीरो ले लूं दोस्तों, तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा cos of k x. T की वैल्यू जीरो पे अगर मैं देखूं तो cos of k x बनेगा, और इसका जो प्लॉट करोगे x के साथ तो एक कोसाइन वेव बनेगी कुछ इस तरह की, ये मेरी कोसाइन वेव बनेगी x के साथ। ये t इक्वल टू जीरो पे है। सोचिए कोई पानी की वेव जो थी वो फ्लो कर रही थी और मैंने समय को रोक दिया, मतलब वीडियो में चल रहा था वो, कोई वीडियो रिकॉर्ड किया जिसमें पानी की वेव ऐसे ऐसे फ्लो कर रही थी आगे की तरफ, और मैंने वीडियो को पॉज कर दिया। पॉज करते ही आप देखोगे कि वो कहां कहां ऊपर एम्पलीट्यूड है उसका, तो ऐसे समय को रोक दिया मैंने t इक्वल टू जीरो पे, पॉज कर दिया, और फिर मैंने पोजीशन के साथ देखा कि वेव कैसी बन रही है, वो इस तरह की बन रही है। अब मैंने बोला at t equal to T one, थोड़ा समय को बदल देते हैं। अगर मैं t equal to T one पे देखूं तो ये बनेगा cos of K x minus omega T one, और इसको मैं सम फाइव लिख लेता हूं, ओमेगा ये रेडियन में बन गया ना, तो इसको मैं लिख लेता हूं cos of K x minus phi, phi one आप बोल दो। तो इसका मतलब अगर मैं इसको प्लॉट करूंगा तो ये फाइव वन एंगल लैग कर रही है अभी। तो इसका मतलब अगर मैं इसको प्लॉट करूं तो मैं थोड़ा कलर यूज कर रहा हूं डिफरेंट, तो जरा देखिए जो t equal to T one पे जो वेव बनेगी वो कुछ इस तरह की आएगी दोस्तों। मतलब यही जो वेव थी ये थोड़ी सी आगे सरक जाएगी, थोड़ी सी लैग कर गई है बस। ये है मेरी t equal to T one पे, यहां पे है t equal to T one पे। अब आइए t equal to T two पे, तो t equal to T two पे अगर मैं देखूं at t equal to T two, समय को फिर से चेंज कर दो थोड़ा सा अगले टाइम पे देखो तो बन जाएगा कोस ऑफ बोलिए K x minus omega T two, और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा cos of K x minus phi, phi two बोल दीजिए, थोड़ा और लैग कर गया। इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि ये जो मेरी वेव है ये थोड़ी सी और लैग कर गई, अगले टाइम पे थोड़ी सी और पीछे चली जाएगी, ठीक है, कुछ इस तरह की वेव बन जाएगी, ठीक है भाई। अब अगर आप गौर फरमाएं, ध्यान से अगर आप देखें तो आप ये बोल सकते हो कि जो मैक्सिमा है वो t इक्वल टू जीरो पे यहां पे था, t equal to T one पे यहां पे होगा, t equal to T two पे यहां पे होगा। इसका मतलब जो मैक्सिमा है वो दौड़ रहा है, वो आगे की तरफ ऐसे दौड़ रहा है उधर की तरफ। तो इसका मतलब ये क्या, क्या है बताओ, ये एक ट्रैवलिंग वेव है। जैसा सोचिए पानी की वेव है, आपने t इक्वल टू जीरो पे देखा उसका मैक्सिमा यहां पे था, फिर थोड़ा सा वीडियो को आगे चला दिया टी वन पे, फिर से रोक दिया आपने, वो मैक्सिमा यहां पे पहुंच चुका है, और फिर से अगले टाइम पे देखा वो मैक्सिमा थोड़ा सा आगे जा चुका है। जैसे आप आ, सोचिए कोई रस्सी है, आपको रस्सी को ऊपर नीचे जब आप करते हो ऐसे ऐसे, तो उसके अंदर जो वेव क्रिएट होती हैं और वो आ, आगे की तरफ चलना शुरू कर देते हैं, बिल्कुल वैसा ही है इसका मैक्सिमा ट्रेवल कर रहा है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, travelling wave. This is known as travelling wave. अब ये किधर ट्रेवल कर रही है, पॉजिटिव एक्स में, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव। जो भी इस तरह का आ जाएगा उसको हम बोलेंगे फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव। सही है भाई, ये हम बोलेंगे फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव। तो अगर मैं यहां पे इस तरह का कर देता, cos of K x plus omega T कर देता, फिर वो क्या हो जाता, फिर वो बैकवर्ड ट्रैवलिंग वेव हो जाती। क्यों भाई? क्योंकि उसमें लैग करने की बजाय अब ये लैग नहीं करेगा, यहां पे प्लस आएगा, इसका मतलब लीड करेगा, इसका मतलब मैक्सिमा पीछे शिफ्ट होने की बजाय आगे की तरफ शिफ्ट होगा, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, बैकवर्ड ट्रैवलिंग वेव। इसको बोला जाता है बैकवर्ड ट्रैवलिंग वेव। तो मैंने आपको बताया कि ट्रैवलिंग वेव क्या होती है, ठीक है, ट्रैवलिंग वेव कैसे देखते हैं। तो आ, मैं बोन बैंड मॉडल के अंदर सब सब कुछ समझा रहा हूँ, वेव के बारे में बता रहा हूँ थोड़ा सा कि ट्रैवलिंग वेव क्या होती है। चलिए बहुत बढ़िया, ट्रैवलिंग वेव को हमने देखा कि ट्रैवलिंग वेव क्या होती है हमारी। नेक्स्ट थोड़ा सा आगे चलते हैं, थोड़ा सा एक स्टेप और मैं चलना चाहता हूँ, वापस आते हैं इसके ऊपर। अब सोचिए अल्फा की वैल्यू को अगर मैं जीरो ना, जीरो ना मानता तो इन दैट केस ये वेव कैसी बनती, जरा देखिए। अगर मैं फॉरवर्ड की बात करूं तो फॉरवर्ड पहले तो ये एनवेलप ड्रॉ कर लो, ई की पावर माइनस अल्फा एक्स, और उसके अंदर फिर कोसाइन वेव को लगा दो।
इसका मतलब ये वेव ट्रेवल कर रही है, बट इसका जो एम्पलीट्यूड है वो क्या हो रहा है, अगले टाइम पे देखना, अगले टाइम पे ये थोड़ी ऐसी हो जाएगी। इसका एम्पलीट्यूड क्या होता जा रहा है बताओ, इसका एम्पलीट्यूड छोटा होता जा रहा है। तो इसका मतलब ये ट्रैवलिंग वेव है बट ये डिकेइंग वेव है, डिके हो रही है, इसके अंदर लॉस हो रहा है, कहीं पे लाइन में जो भी पाथ है उसके अंदर लॉस हो रहा है। तो ये मेरी ट्रैवलिंग वेव है बट डिकेइंग वेव है, इसीलिए इस अल्फा को क्या बोला जाता है, attenuation constant. Alpha is known as attenuation because ये अटेन्यूएशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये लॉस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है ना। इसको बोला जाता है अटेन्यूएशन कांस्टेंट। और इसको क्या बोला जाता है, फेज कांस्टेंट। अब आप बोलोगे इसको फेज कांस्टेंट क्यों बोलते हैं, जरा देखिए, इसको फेज कांस्टेंट इसलिए बोलते हैं बिकॉज देखो ना फेज को डिसाइड कर रहा है ये। एक मिनट के लिए जरा देखिए ये क्या है बताओ। अगर मैं x की वैल्यू वन ले लूं, सोचिए अगर मैं टाइम का फंक्शन देख के चलूं, कोस ऑफ, इसको मैं लिख लेता हूं omega t minus k x. अब जरा देखिए अगर मैं x की वैल्यू वन ले लूं, मतलब वन लेंथ पे यूनिट लेंथ अगर मैं चलूं तो कितना बदलाव आएगा एंगल में, ये उसको दिखा रहे हैं। अगर मैं x की वैल्यू वन ले लूं तो कितना एंगल बन जाएगा ये, इसका मतलब आप कह सकते हो ये, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है change in phase per unit length. K is change in phase, change in phase per unit length, per unit length, ये उसको दिखा रहा है, change in phase per unit length को दिखा रहा है हमारे पास के। सही है भाई। तो आप मुझे एक बात बताओ, जो क्योंकि ये तो वेव है ना, तो वेव में मैं जानता हूं क्या कि अगर मैं लैम्डा लेंथ चलूंगा तो फेज में जो बदलाव आएगा वो टू पाई का लेंथ का बदलाव आएगा, टू पाई एंगल रेडियन का बदलाव आएगा। अगर मैं यूनिट लेंथ चलूंगा तो क्या बनेगा, वो टू पाई बाई लैम्डा का बदलाव आएगा। इसका मतलब मैं यहां पे क्या बोल सकता हूं, यहां से बोल सकता हूं कि के की जो वैल्यू आएगी that must be two pi by lambda. This is known as phase constant. ये आगे भी यूज होगा, ध्यान दीजिएगा भाई, फेज कांस्टेंट, इसको बोलते हैं फेज कांस्टेंट। ये inverse of length, metre inverse बनेगा इसकी यूनिट। आगे आप ई के डायग्राम पढ़ने वाले हो, उसमें ये के जो होता है ये फेज कांस्टेंट होता है, आगे आप पढ़ोगे देखना, ठीक है। तो ई के डायग्राम वगैरह जो आएंगे उसके लिए मैं आपको पहले ही समझा रहा हूँ ये क्या चीज़ है। तो मैंने आपको बताया कि ये क्या है, ये के क्या होता है, this is known as phase constant, ठीक है। इसको कुछ लोग बीटा से भी लिख देते हैं, मतलब कुछ बुक्स में बीटा से, अगर आपने EMFT पढ़ी हो तो EMFT में वेव प्रोपगेशन में आपने इसको बीटा पढ़ा होगा, ठीक है ना। हाँ जी, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपको बताया कि ट्रैवलिंग वेव क्या होती है, ठीक है, और कैसे वो ट्रैवल करती है, फॉरवर्ड ट्रैवलिंग वेव और बैकवर्ड ट्रैवलिंग वेव के बारे में बताया। अब आइए बात करते हैं स्टैंडिंग वेव की, ठीक है। स्टैंडिंग वेव क्या होती है, मैंने बताया ना दो तरह की वेव, ट्रैवलिंग वेव और एक स्टैंडिंग वेव। अगर आप सेम एम्पलीट्यूड की एक फॉरवर्ड वेव ले लो और एक बैकवर्ड वेव ले लो और उनको दोनों को जोड़ दो, तो उससे हमारे पास जो वेव बनेगी वो वेव जो होगी वो स्टैंडिंग वेव होगी। जरा देखिए कैसे। अगर मैं बोलूं कि मान लीजिए मेरे पास एक है cos of omega t plus beta x, एक ये वेव है, या के एक्स लिख लो, नॉट बीटा एक्स, मैं बार बार इसको बीटा लिख देता हूं कई बार, तो बीटा नहीं लिखेंगे अब हम के लिखेंगे, ठीक है।
वन डायमेंशनल वेव ले रहा हूं भाई, plus cos of omega t minus k x. अगर मैं इस तरह की वेव ले लूं तो उससे जो रिजल्टेंट बनेगा मेरे पास, आप जानते हो कोस ए प्लस बी, तो cos into cos B minus sine into sine B, और यहाँ पे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा cos of omega t two times of cos of omega t into cos of k x. अब ये जो वेव है this is known as standing wave, ये मेरी स्टैंडिंग वेव है दोस्तों, ये है मेरे पास स्टैंडिंग वेव। अब आप बोलोगे स्टैंडिंग वेव कैसे है, अगर मैं इसको प्लॉट करके दिखाऊं आपको एक्स के साथ, t इक्वल टू जीरो पे इसका एम्पलीट्यूड कुछ इस तरह का बनेगा, ये टू कोसाइन बनेगी t इक्वल टू जीरो पे, एट t इक्वल टू जीरो ये क्या बन जाएगा बताओ जरा, ये बन जाएगा टू कोस ऑफ के एक्स, ये एम्पलीट्यूड टू पे आएगा। अब अगर मान लीजिए मैं टाइम को चेंज कर दूं, at t equal to T one, at t equal to T one, तो क्या बन जाएगा बताओ, ये बन जाएगा two cos omega t one cos of k x. इसका मतलब ये एम्पलीट्यूड थोड़ा छोटा हो गया है, ये एम्पलीट्यूड थोड़ा छोटा हो गया है, बट जो जीरो वाले पॉइंट है या मैक्सिमम वाले पॉइंट है वो तो एक्स डिसाइड करेगा ना, बस इसका एम्पलीट्यूड थोड़ा थोड़ा छोटा हो गया, टू से छोटा हो जाएगा, अगले टाइम पे थोड़ा और छोटा हो जाएगा। अब ध्यान से अगर आप देखें अगले टाइम पे क्या पता नेगेटिव हो जाइए, अगर आप ध्यान से देखें इस वेव को तो आप ये कह सकते हो ये वेव जो है ट्रेवल नहीं कर रही, इसका जो मैक्सिमा या मिनिमम पॉइंट है, मैक्सिमा या मिनिमम पॉइंट है वो एक ही जगह पे आ रहा है, जीरो पॉइंट फिक्स है इसका, ये ट्रेवल नहीं कर रही, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, स्टैंडिंग वेव। जो भी इस तरह की वेव आ जाएगी जिसमें साइन या कोस अलग अलग होंगे, जरूर नहीं है कोस कोस हो, तो ऐसा हो सकता है साइन यहाँ पे हो, यहाँ पे कोस हो, या दोनों साइन साइन हो, या कोस साइन, कुछ भी हो सकता है। इस तरह का अगर आ गया तो इसको बोलेंगे स्टैंडिंग वेव, ठीक है। यहाँ आगे आप पढ़ना जरा पढ़ोगे आप जरा देखना वेव फंक्शन जब आपको मैं समझाऊंगा तब ये सारी चीजें यूज होंगी, ठीक है। और जो ट्रैवलिंग वेव होती है उसमें हमेशा कोस या साइन होता है और अंदर कुछ इस तरह का नेचर होता है, ठीक है। इसको हम ट्रैवलिंग वेव बोलते हैं और ये जो है ये हमारी स्टैंडिंग वेव बनेगी। अब मुझे एक बात आइए, अगर ये ट्रैवलिंग वेव है तो इसकी स्पीड क्या होगी, किस स्पीड से ये ट्रैवल करेगी, जरा सोच के देखिएगा, ठीक है। तो मैं आप, आपको बताऊं, अगर मैं इसका, अगर मैं इसके साथ साथ दौड़ना शुरू कर दूं, सोचिए इसके मैक्सिमा के साथ साथ दौड़ना शुरू कर दूं, तो मुझे हमेशा इस वेव का क्या नजर आएगा, मैक्सिमा नजर आएगा। इसका मतलब मुझे इसकी जो वैल्यू है वो कांस्टेंट नजर आएगी, क्योंकि अगर सोचिए मैं जिस स्पीड से वेव दौड़ रही है उसी स्पीड से मैं भी दौड़ना शुरू कर दूं और मैं इसके मैक्सिमा को किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे देख रहा हूं और जिस स्पीड से वेव दौड़ रही है उसी स्पीड से मैं भी दौड़ रहा हूं, तो इसका मतलब मुझे इसकी वैल्यू कांस्टेंट नजर आएगी, और कांस्टेंट केवल तभी नजर आ सकती है जब k x minus omega t मुझे क्या नजर आए, कांस्टेंट, कुछ के नोट मान लो। इसका डेरिवेटिव ले लो विद रिस्पेक्ट टू टी, तो यहां से d x by d t जो बनेगा that will be equal to क्या बन जाएगा, ओमेगा, ओमेगा बाई के, ठीक है भाई, आप जरा देख लीजिए, ठीक है। तो इस तरह का मेरे पास ये बनेगा k d x by d t equal minus omega equal to zero आप कर दो, ठीक है। तो यहां से d x by d t is this, ठीक है। और ओमेगा क्या होता है, omega is टू पाई एफ, ठीक है, आप समझ गए होंगे ना, ठीक है। अब आप इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिएगा। इसको मैंने क्या कर दिया, मैंने with respect to time derivative ले लिया और यहाँ से ओमेगा बाई के मेरे पास क्या आ गया, स्पीड आ गई, जिस स्पीड से ये ट्रेवल कर रही है। अब इसको फर्दर फ्रीक्वेंसी में या फिर लैम्डा में आप चेंज कर लेना, जो भी है, ठीक है ना। इसकी मीटर पर सेकंड इसकी यूनिट आएगी, आप देख लेना। एफ को आप लैम्डा में चेंज कर लो, के को टू पाई बाई लैम्डा लिख लो, ठीक है। तो इस तरह से आपका कट जाएगा और ये वेलोसिटी की टर्म में आ जाएगी, ठीक है ना। तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से इसकी स्पीड आएगी, क्या इसकी ट्रैवलिंग स्पीड आएगी, ट्रैवलिंग वेव क्या होती है, ठीक है, स्टैंडिंग वेव क्या होती है, वो हमने देखा। अब, अब वापस आते हैं इलेक्ट्रॉन पे। तो इलेक्ट्रॉन को क्या बताया जे जे थॉम्सन ने, इलेक्ट्रॉन को बताया कि इलेक्ट्रॉन एक पार्टिकल है, इलेक्ट्रॉन के पास पार्टिकल नेचर होता है, उसके पास अपना मास होता है, और इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई। उसके बाद आगे चल के फिर रदरफोर्ड मॉडल आए, एटम डिस्कवर हुआ, ठीक है, रदरफोर्ड मॉडल आया, वो भी थोड़ा फेल हो गया, ठीक है, और डेवलपमेंट आई इसके अंदर, और फिर लाइट के ऊपर आ गए और पता चला कि light is a wave, light जो है वो वेव है। अब ये कैसे पता चला कि लाइट वेव है? देखिए, सोचिए एक मिनट के लिए मैं आपको एक, एक, एक डायग्राम दिखाता हूं, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। हाँ जी, इसको जरा देखिए। यहां पे अगर आप देखें एक बार, ये मत सोचो कि यहां पे बल्ब लगा हुआ है कोई, आप सोचिए पानी की वेव है, ठीक है, और ये मेरे पास दो स्लिट लगी हुई हैं, मैंने ऑब्स्टेकल लगा रखे हैं यहाँ पे, और उनमें से पानी की वेव पास हो रही है। तो जब पानी की वेव पास होती है तो ऐसे ऐसे ये वेव यहां से ऐसे ऐसे निकलना शुरू हो जाती है और इनमें इंटरफेरेंस स्टार्ट हो जा, हो, हो, होना शुरू हो जाता है। वेव के अंदर इंटरफेरेंस की प्रॉपर्टी होती है। जब दो वेव इंटरफेरेंस होती है तो या तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है ना। तो अब सुनिए, यहाँ पे ये दो ऐसे वेव निकलना शुरू हो जाते हैं, पानी की वेव ऐसे निकलना शुरू हो जाती है, आपने देखा भी होगा ये चीज, ठीक है। ये दो मेरे पास ऑब्स्टेकल है, इनसे पानी की वेव इस तरह से निकल रही है। अब कुछ कंस्ट्रक्टिव, यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होंगे तो ब्राइट स्पॉट बनेगा यहाँ पे, और कुछ जगह पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनेगा तो वहां पे ब्लैक स्पॉट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये मेरे पास, आप बोल सकते हो ये स्पेक्ट्रम बनेगा मेरे पास इस तरह का, ये कुछ ब्राइट स्पॉट बनेंगे, कुछ ब्लैक स्पॉट बनेंगे, ठीक है, इस तरह का मुझे नजर आएगा। पानी की वेव अगर मैं ले लूं, इंटरेस्टिंगली जो लाइट वेव है, जब मैं उसको लूंगा लाइट वेव को, तो लाइट वेव से भी बिल्कुल वैसा ही पैटर्न बन रहा है। लाइट वेव से भी, मतलब यहां पे कुछ ब्राइट स्पॉट बन रहे हैं और उसके बाद थोड़े से डिम स्पॉट बन रहे हैं, ठीक है, थोड़े छोटे होते चले जाते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हाई, हाईएस्ट एम्पलीट्यूड आएगा, आप ये बोल सकते हो, ठीक है। तो कुल मिला के जैसा आपकी पानी की वेव के अंदर होता है वैसा ही आपके अंदर क्या हो रहा है, वैसा ही लाइट के साथ हो रहा है। इसका मतलब यहां से क्या पता चला हमें, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला कि लाइट इज ए वेव, ठीक है, लाइट जो है वो एक वेव होती है, ये हमें पता चला यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से, ठीक है। क्योंकि वो वेव नेचर, जैसे पानी की जो वेव होती है उस जो करती है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे आपका बिल्कुल वैसा ही नेचर इसका भी नजर आ रहा है, तो इसलिए हमने बोला लाइट इज ए वेव। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आगे एल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है, और एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसको उन्होंने नाम दिया photoelectric effect, ठीक है।
और उस एक्सपेरिमेंट से उन्होंने बोला कि लाइट इज ए पार्टिकल। अब जरा देखिए वो क्या एक्सपेरिमेंट था। तो <clears throat> अल्बर्ट आइंस्टाइन ने क्या किया, एक मेटल पार्ट लिया, ठीक है, एक मेटल ब्लॉक ले लिया, ठीक है, जरा देखिए, एक मेटल ब्लॉक ले लिया और उसके ऊपर कुछ लाइट इंसिडेंट की। अब उन, उन्होंने उन क्या किया, उसकी जो फ्रीक्वेंसी थी उसको वेरी करते रहे। एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के बाद उन्होंने देखा कि यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, और उन इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी को देखा गया कि कितनी काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, ठीक है। अब इंटरेस्टिंगली उन्होंने इस फ्रीक्वेंसी को वेरी करना स्टार्ट किया, तो वेरी कर रहे थे तो उन्होंने देखा कि जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो नहीं वेरी हो रहे हैं, बट जो इलेक्ट्रॉन्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो वेरी हो रही है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो वेरी हो रही है। और जब उन्होंने प्लॉट किया काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी, तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के बाद काइनेटिक एनर्जी लीनियरली बढ़ रही थी। फिर उन्होंने मेटल को बदल दिया, दूसरी मेटल ली और दूसरी मेटल में भी ऐसी ही आई, लेकिन उसकी जो फ्रीक्वेंसी थी वो थोड़ी डिफरेंट थी। फिर कोई और मेटल ली, उसकी कुछ इस तरह की, मतलब देखा जाए तो इस तरह का हमारे पास काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी के प्लॉट बने जो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बनाया photoelectric effect से। जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन थे वो फ्रीक्वेंसी चेंज करने से नहीं चेंज हो रहे थे। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की अगर मैं बात करूं, number of electrons mu naught मेरी फ्रीक्वेंसी थी, इसके बाद अगर मैं वेरी कर रहा हूं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट रह रहे थे, वो नहीं चेंज हो रहे थे। केवल क्या चेंज हो रहा था, काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही थी, एक इनकी एनर्जी बढ़ रही थी। फिर उन्होंने क्या किया, इन्होंने इंटेंसिटी को चेंज किया और इंटरेस्टिंगली इंटेंसिटी के साथ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी चेंज होना स्टार्ट हो गया। मतलब इंटेंसिटी का मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल, मतलब ज्यादा इंटेंस लाइट की नंबर ऑफ पार्टिकल ज्यादा अगर इसमें वो टकराए तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकले। पार्टिकल खैर अभी मत सोचिए, अभी बस ये इतना सोचिए कि भाई फ्रीक्वेंसी के साथ इस तरह का वेरिएशन इनको देखने को मिला, काइनेटिक एनर्जी का फ्रीक्वेंसी के साथ। अब सुनिए, ये जो लाइन है ये एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है, तो इसका मतलब ये क्या है, y equal to M x plus c, सही बात है। अब मुझे एक बात बताइए, m जो है वो स्लोप है, इसका जब m निकाला गया, अलग अलग फ्रीक्वेंसी जब इनकी वैल्यू चेक की गई, जो m निकाला गया वो आया 6.626 into ten power minus thirty four, ये इसका स्लोप निकल के आया, जूल सेकेंड, इसकी यूनिट है जूल सेकेंड, वो खैर बाद में देखेंगे। तो मैंने बोला कि ये इसका स्लोप निकल के आया अल्बर्ट आइंस्टाइन, ठीक है ना, जब इन्होंने चेक किया तो ये स्लोप निकल के आया। और ये जो नंबर था ये बड़ा इंटरेस्टिंग नंबर था, ये पहले भी आ चुका था नज़र में, और ये कब आया था, बहुत पहले प्लैंक ने अपनी एक थ्योरी दी थी, प्लैंक्स Quantum Theory, और प्लैंक ने बताया था कि जो मिनिमम एनर्जी जो रेडिएट होती है या मतलब एब्जॉर्ब होती है, मिनिमम एनर्जी जो आपकी एब्जॉर्ब होती है या फिर रेडिएट होती है रेडिएशन की फॉर्म में, उस मिनिमम एनर्जी को उन्होंने नाम दिया था क्वांटम का, कि वो एक क्वांटम होती है, एक क्वांटम की फॉर्म में एनर्जी रेडिएट या एब्जॉर्ब होती है, मिनिमम एनर्जी। और उसकी जो एनर्जी होती है, उस क्वांटम की जो एनर्जी होती है that is proportional to frequency. उन्होंने बोला जो क्वांटम की जो एनर्जी होती है that is proportional to frequency, और जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट था वो था एच। जो एनर्जी थी that was proportional to frequency, और जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट था वो उन्होंने नाम दिया था एच। और एच की जो वैल्यू उन्होंने पहले बताई थी वो थी six point six two six into ten to power minus thirty four joule second. ये उन्होंने बताया था प्लैंक ने, अपनी ब्लैक बॉडी रेडिएशन का एक एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने उसके थ्रू हमें ये पता चला, और ये बहुत पहले बता गया था प्लैंक। अब एल्बर्ट आइंस्टाइन ने जब photoelectric effect वाला जो एक्सपेरिमेंट किया, उनसे जो स्लोप आया वो ये आया, और इधर क्या है, काइनेटिक एनर्जी, इधर एनर्जी है, ध्यान देना। तो इससे जो जब इसकी पूरी इक्वेशन कैलकुलेट की गई तो इक्वेशन जो बनी वो बनी kinetic energy is equal to, अगर देखें यहां से तो अगर मैं x की वैल्यू, x मतलब म्यू, यहां पे देखो इसकी जगह h लिख दूं, ये, ये तो h बन गया, h म्यू प्लस, अब बताइए अगर मैं म्यू की वैल्यू म्यू नोट पुट कर दूंगा तो काइनेटिक एनर्जी जीरो होनी चाहिए, तो इसका मतलब यहां पे मैं क्या लिखूंगा, minus H mu naught. Equation बनाना तो आपको आता होगा, तो kinetic energy is equal to क्या बन गया, H mu minus H mu naught. ये इसकी रिलेशन बनी है और उन्होंने इसको एच नाम दिया, एच क्योंकि पहले आ चुका था, ठीक है। तो इसका मतलब एल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोला कि भाई जो प्लैंक ने बोला था बिल्कुल सही बोला था, एनर्जी जो होती है वो फ्रीक्वेंसी की प्रोपोर्शनल होती है और उसका जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होगा दैट विल बी एच, ठीक है, प्लैंक्स कांस्टेंट, ठीक है। अच्छा, अब इसको जरा और एनालाइज करते हैं थोड़ा सा, जरा देखिए एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के बाद ये बनना स्टार्ट होता है विच इज म्यू नोट। अगर मैं मेटल वन ले लूं, ये अलग अलग मेटल के लिए, ये है मेरा मेटल वन, तो मेटल वन में उन्होंने देखा कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के बाद आपकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो लीनियरली इंक्रीज होगी। इसको उन्होंने बोला work function, this is known as work function. Work function मतलब ये मिनिमम एनर्जी है जो आपके इस जो वेव जो टकरा रही है उसके पास होनी चाहिए, सो that इलेक्ट्रॉन इससे आपका एमिट हो, इलेक्ट्रॉन यहां से निकले, ठीक है। और उन्होंने क्या देखा कि जब मैं फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहा हूं तो मुझे पता कि एनर्जी तो बदल रही है, एनर्जी तो बढ़ रही है, ठीक है। तो अगर एनर्जी वेव होती, सॉरी, अगर ये वेव जो, अगर ये जो लाइट जो उसके ऊपर जो डाली गई है, अगर ये वेव होती तो अगर मैं इसकी एनर्जी बढ़ा रहा हूं वेव अगर मैं इसकी एनर्जी बढ़ा दूं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ने चाहिए थे, बट इलेक्ट्रॉन बढ़ नहीं रहे, इलेक्ट्रॉन उतना ही है। तो इसलिए लाइट को क्या बोला गया कि लाइट जो है एक पार्टिकल है, और पार्टिकल की जो एनर्जी है that is H mu. Photon जो पहले क्वांटम पहले बोल के गए थे प्लैंक ने, वही चीज यहां पे इन्होंने क्या बोल दी, वो उसको उन्होंने photon का नाम दे दिया कि एनर्जी जो है, जो, जो लाइट जो है वो एक photon की फॉर्म में है, और photon की जो एनर्जी है दैट इज एच म्यू। अगर आप म्यू बढ़ाओगे तो उससे photon नहीं बढ़ेंगे, उससे photon की जो एनर्जी है वो बढ़ेगी, photon नहीं बढ़ेंगे, photon की एनर्जी जो है वो बढ़ेगी। इसीलिए इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जब वो टकराएगा उससे जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी भी एनर्जी ज्यादा आएगी। क्यों? क्योंकि एक वर्क फंक्शन उसमें से माइनस हो जाएगा, बाकी जो एनर्जी बचेगी वो आपकी इलेक्ट्रॉन के पास चली जाएगी। समझ आया? तो इसलिए उसको क्या बोला गया, इस, इस एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे बोला गया क्या कि जनाब जो हमारी, जो हमारी लाइट है वो असल में वेव नहीं है, मतलब वेव ऑब्वियसली वेव नेचर भी था उसके पास, उसके पास पार्टिकल नेचर भी है। इसलिए अभी क्या निकल के आया हमारे पास, wave particle duality, wave particle duality, particle duality, ये चीज आ गई भाई। इसका मतलब जो लाइट है उसके पास अपना दोनों नेचर होते हैं, वेव नेचर भी होता है और पार्टिकल नेचर भी होता है, wave particle duality, ठीक है। अब सुनिए, उसके बाद आए डी ब्रॉगली। डी ब्रॉगली ने अपनी थीसिस में लिखा क्या कि अगर वेव पार्टिकल है तो उसका मोमेंटम होगा, ठीक है, और मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम होता है एमवी। तो डी ब्रॉगली ने बोला कि जो मोमेंटम होगा वो होगा H by lambda, H by lambda, ठीक है, ये मोमेंटम होगा। तो यहां से अगर मैं v की बात करूं या फिर, अ, यहां से अगर मैं v की बात करूं तो आप m को नीचे ले जाओ तो इस तरह से, या लैम्डा की बात करो तो lambda is equal to h by p. अब से देखो ये बड़ी कमाल की रिलेशन है, जरा ध्यान से देखो। इस रिलेशन में मास और वेवलेंथ ये दोनों जोड़ी गई हैं, ये दोनों इकट्ठी हैं। जरा ध्यान से देखिए, ये wave particle duality को दिखा रही है। पार्टिकल है तो उसका मोमेंटम होगा, मास होगा, और वेवलेंथ, वेव के पास क्या होती है, अपनी एक वेवलेंथ होती है। तो ध्यान से देखो, ये दोनों नेचर को दिखा रही है। ये मास या मोमेंटम जो है ये पार्टिकल नेचर को दिखा रहा है, और वेवलेंथ जो है ये वेव नेचर को दिखा रही है। इसका मतलब इन्हें दोनों को कंबाइन कर दिया डी ब्रॉगली ने अपनी थीसिस में, जिसके बेसिस पे इनको नोबेल प्राइज मिला, ठीक है। तो ये मेरे पास डी ब्रॉगली वेवलेंथ आ गई, डी ब्रॉगली ने हमें ये बता दिया, और ये बड़ी कमाल की चीज थी, ठीक है। तो फिर तो इलेक्ट्रॉन जो है उसके पास भी वेव नेचर होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। जो इलेक्ट्रॉन आपका, क्योंकि ये तो वेव मतलब पार्टिकल, यहां से हमें पता चल गया कि जो वेव नेचर है, जो वेव है वो पार्टिकल की तरह भी बिहेव कर रही है। तो इसका मतलब पार्टिकल और वेव ये दोनों एक दूसरे के, मतलब एक कह सकते हो कि जो पार्टिकल होगा वो भी वेव नेचर दिखाएगा, ठीक है, ऐसा सोचा गया। और ये चीज फिर किन्होंने बताई, जो पार्टिकल जो वेव जो पार्टिकल है वो वेव की तरह बिहेव करेगा, वो हमें बताया जीपी थॉम्सन ने। इलेक्ट्रॉन जो है वो पार्टिकल है ये बता के गए थे। अब यहां से एक आइडिया लग गया हमें क्या कि वेव जो है वो वो पार्टिकल की तरह भी बिहेव करती है, तो फिर पार्टिकल को भी देखो, क्या पता पार्टिकल भी वेव की तरह बिहेव कर रहा हो, ठीक है। और जब देखा गया, जब इलेक्ट्रॉन के ऊपर चीज देखी गई और इलेक्ट्रॉन को फिर से जो डबल स्लिट जो थी उनसे जब पास कराया गया, जैसे आप यहां पे आप क्या करा रहे थे जरा देखिए, इस शेप, इस वे, इसमें देखो डबल स्लिट से आप वेव को, लाइट वेव को पास करा रहे थे। जैसे जब इलेक्ट्रॉन यहां पे बीम पास कराएगी, इलेक्ट्रॉन को बम्बार्ड किया गया, तो इंटरेस्टिंगली जरा देखिए इस तरह का पैटर्न देखने को मिला। अब ये इलेक्ट्रॉन टकरा रहे हैं और इससे आप देखिए ये जो पैटर्न बन रहा है ये कैसा बन रहा है, यहां पे मैक्सिमा आ रहा है और यहां पे मिनिमा आ रहा है बीच में। इसका मतलब किस तरह का नेचर बन गया जरा सोचिए, ये बिल्कुल वेव नेचर बन गया, जैसा वेव में आ रहा था, जैसा आपने यहां पे देखा पैटर्न, बिल्कुल वैसा ही पैटर्न इलेक्ट्रॉन का जब देखा गया, जो आपके जो डबल स्लिट जो थे उनके थ्रू पास जब कराया गया, इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट की गई, तो उससे जब देखा गया तो उससे हमें पता चला कि इस तरह का पैटर्न बन रहा है। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन इटसेल्फ क्या दिखा रहा है, एक वेव नेचर दिखा रहा है। तो यहां से हमारे पास पता चला हमें कि जनाब wave particle duality एग्जिस्ट करेगी। इसका मतलब पार्टिकल जो है वो वेव की तरह एग्जिस्ट कर, वेव की तरह भी बिहेव करता है और एक और वेव जो है वो पार्टिकल की तरह भी बिहेव करती है। अब यहां से सारे बेसिक लॉज बदल गए, ठीक है। तो इसलिए जो क्वांटम मैकेनिक्स थी वो यहाँ पे जो सब एटॉमिक पार्टिकल खासकर जहां पे होते हैं वहां पे आपकी जो क्वांटम मैकेनिक्स है वो काम नहीं कर रही है अब यहाँ पे। अब यहाँ पे सॉरी जो क्लासिकल मैकेनिक्स है वो काम नहीं करेगी। सब एटॉमिक पार्टिकल जब आ जाएंगे, जब साइज बहुत छोटा हो जाएगा, तो वहां पे आपकी क्लासिकल मैकेनिक्स आपकी वर्क करेगी, वहां पे आपके लॉज जो है वो थोड़े से बदल जाएंगे। और यहां पे क्या निकल के आया बताइए, अब यहां पे निकल के आया wave particle duality. और डी ब्रोगली ने हमें बताया कि जो वेवलेंथ होगी पार्टिकल की, ठीक है, वो होगी एच बाई एम वी, या आप बोल सकते हो momentum equal to h by lambda. इसको मैं थोड़ा और तरीके से भी लिख सकता हूं, h upon two pi into two pi by lambda, तो ये बन गया एच क्रॉस, इसको एच क्रॉस नाम दे दिया, टू पाई बाई लैम्डा को के बोल दिया, तो momentum is equal to h cross k, ठीक है जी। ये wave particle duality को दिखा रहा है, ठीक है भाई। अब सुनिए, आप बोलोगे सर ऐसा कैसे होता है, मतलब प्रैक्टिकली ऐसा थोड़ी ना है। मतलब आप देखो, हम पार्टिकल को देखते हैं तो पार्टिकल जैसे हमने सोचिए, मैं खुद ही, हम सब पार्टिकल की फॉर्म में, मतलब हमारे पास मास है अपना, ठीक है, तो उसके पास उसकी वेवलेंथ थोड़ी ना होती है, हमें थोड़ा ना वो ऐसे ऐसे नजर आता है। असल में ऐसा होता है, जरा देखिए, अगर मान लीजिए मैं कोई क्रिकेट बॉल ले लूँ, ठीक है, और क्रिकेट बॉल का अगर मैं कोई मास ले लूँ, क्रिकेट बॉल का मास मान लीजिए पॉइंट वन फोर टू किलोग्राम, मैं सिंपल ऐसे रफ वो ले रहा हूँ, ठीक है, और मान लीजिए शोएब अख्तर उसको उसको फेंक रहे हैं उस बॉल को, ठीक है, और शोएब अख्तर की जो स्पीड है वो 151 किलोमीटर पर आवर है, एक मिनट ऐसे रैंडम नंबर ले लेता हूँ, ठीक है भाई। तो अब अगर मैं इसको मीटर पर सेकंड में देखूं इस वेलोसिटी को, तो ये अप्रोक्सीमेटली 42 मीटर पर सेकंड बन जाएगी, ये मैंने कैलकुलेट किया हुआ है असल में, ठीक है। तो 42 मीटर पर सेकंड से आपकी वेलोसिटी बनेगी। अब सुनिए, अगर मान लीजिए मैं इसकी वेवलेंथ निकालूं तो wavelength will be equal to h upon में एम वी।
और जो वेवलेंथ निकल के आएगी वो मेरे पास जो वेवलेंथ आई है दोस्तों वो मैं बता देता हूं, जो मैंने कैलकुलेट की है, that wavelength will be equal to 1.1 into ten is power minus thirty four, which is very small, you cannot measure it, ठीक है, आप मेजर नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब यहां पे हम फंस गए। तो इसका मतलब जब भी बॉल फेंकेंगे उसका भी वेव नेचर होता है, लेकिन वो इतना छोटा होता है कि मेजर ही नहीं कर सकते आप उसको। लेकिन अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात करूं और इलेक्ट्रॉन की अगर मैं वेलोसिटी ले लूं कुछ four into ten power six metre per second, मान लीजिए एक मिनट के लिए ऐसे ले लेता हूं, तो इन दैट केस उसकी जो वेवलेंथ आएगी दोस्तों दैट विल बी, जो मैंने कैलकुलेट की है वो है अप्रोक्सीमेटली टू एंगस्ट्रॉम के अराउंड बनेगी, टू एंगस्ट्रॉम। और जो एटॉमिक, जो एटम का जो साइज होता है वो भी इसी के कंपेरेबल होता है। इसका मतलब यहां पे वेवलेंथ और जो साइज है पार्टिकल का या जो एटम है उसका जिसके चारों इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है वो कंपेरेबल बन गए हैं दोस्तों। और जब भी ऐसा केस आ जाएगा, कंपेरेबल जब बन जाएगा, तो आप इग्नोर नहीं कर सकते इस वेवलेंथ को। इसका मतलब ये वेव नेचर इसमें दिखा हम देखेंगे, इसका वेव नेचर हम कंसिडर करेंगे ऐसे केस में, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, हम यहां पे क्यों नहीं देखते, जो बॉल होती है वहां पे क्यों हमें नहीं समझ आता, लेकिन यहां पे इलेक्ट्रॉन के केस में वो चीज क्यों इंपॉर्टेंट बन जाती है, बिकॉज वहां पे जो साइज है वो और जो वेवलेंथ है वो कंपेरेबल आ गया, तो इसलिए इसको स्टडी करेंगे हम लोग, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये जो wave particle duality है ये समझ आया। अब सोचिए, मान लीजिए कोई इलेक्ट्रॉन है वो फ्री स्पेस में मूव कर रहा है, तो उसकी जो वेव बनेगी वो, वो क्या, उसकी क्या इक्वेशन होगी, वो कैसे मूव करेगा, उसकी क्या वेव इक्वेशन बनेगी। और एक बार अगर मान लीजिए कोई क्रिस्टल है उसके अंदर अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो कैसे मूव करेगा, उसकी क्या इक्वेशन बनेगी। तो इसका मतलब मुझे अब ये ये मोशन को समझना है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे मूव करेगा, ठीक है। और उसके लिए एक नई थ्योरी डेवलप हुई, उसको हम बोलते हैं वेव थ्योरी, ठीक है, वेव मैकेनिक्स आप बोल सकते हो, ठीक है। तो वेव थ्योरी बनी और वो जो वेव थ्योरी थी वो एक इक्वेशन पे बेस्ड थी और उस इक्वेशन का नाम था Schrodinger equation, ठीक है। तो जब नेक्स्ट एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी तो हम पढ़ने वाले हैं Schrodinger equation के बारे में, ठीक है। उम्मीद है आज का जो एपिसोड है दोस्तों वो आपको समझ आया और जो बेसिक जो पार्ट था वो समझ आया। तो उसमें देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो के को आप सीरियसली लीजिएगा और एक wave particle duality की जो इक्वेशन थी, जो हमारे पास मोमेंटम आया था एच क्रॉस के, उसको आप ध्यान ध्यान से देखिए, ठीक है। तो नेक्स्ट एपिसोड में फिर से आपसे मुलाकात होगी और इसको आप प्रॉपरली समझिए। उम्मीद था पहला जो लेक्चर था वो आपको समझ आया। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। इंपॉर्टेंट बातें क्या हैं सुनिए। अगर आप इस लेक्चर को यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेक श्योर कि आप बेल आइकन प्रेस कर दें, उससे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, उससे थोड़ा सा मोटिवेशन बना रहता है। हमारी एक मोबाइल ऐप है CES Learning के नाम से, उसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ पे आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे और मोबाइल ऐप पे भी आप कोर्सेज को भी देख सकते हो, कोर्सेज की जानकारी ले सकते हो। ये हमारी वेबसाइट का एड्रेस है C E S E D U dot co dot in, यहाँ पे भी आप विजिट कर सकते हो, कोर्सेज की जानकारी ले सकते हो। ये हमारे पास दो नंबर हैं, इन नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हो, आप हमें मैसेज कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट एपिसोड में फिर से आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, टेक केयर।